So hi everyone, my name is Lokesh और स्वागत है आपका एक बार फिर से, क्योंकि आज अपन लेके आए नेक्स्ट चैप्टर जिसका नाम है डी एंड एफ ब्लॉक। साथ में अपन कराएंगे S-Block, ठीक है। तीनों ब्लॉक अपन कंप्लीट करा देंगे। इनऑर्गेनिक की बात चल रही थी, पी ब्लॉक तो अपन ने कंप्लीट कर लिया था बहुत शानदार तरीके से, ठीक है। जो भी वन शॉट में चीज़ें लिखाई है बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट चीज़ें लिखाई है और वहाँ से क्वेश्चन आना पक्का है। ये आप लोगों ने फील भी किया होगा, आप लोगों ने क्वेश्चन लगाए होंगे, आप लोगों को खुद को पता लगा होगा कि क्या लेवल है चीज़ों का और क्या लेवल से चीज़ें चल रही है, ठीक है। तो आज की वीडियो में अपन बात करेंगे S-Block के साथ के साथ में अपन बात करेंगे डी एंड एफ ब्लॉक की, ठीक है। तीनों ब्लॉक शानदार तरीके से खत्म करवा देंगे। चलो तो हेडिंग डालेंगे सबसे पहले कि भाई स्टार्ट करने जा रहे हैं S-Block. बहुत छोटे छोटे चैप्टर है दोनों, पी ब्लॉक मेजर होता है, बड़ा होता है, वो करवा दिया है मैंने, ठीक है। तो अपन बात करेंगे किसकी, S-Block की, देन अपन करेंगे बात डी एंड एफ ब्लॉक की। बहुत छोटे छोटे चैप्टर है और वहां से अपन इंपॉर्टेंट चीज़ें कर रहे हैं तो और भी छोटे हो जाते हैं चैप्टर। तो सबसे पहले मैं बात करने जा रहा हूँ किसकी, S-Block की। तो यार देखो S-Block की अगर मैं बात करूंगा तो आप लोगों को पता है कि पीरियोडिक टेबल में अगर S-Block की बात करूँ तो पीरियोडिक टेबल कैसे होती है, इस तरह से पीरियोडिक टेबल होती है। तो सबसे ऊपर या सबसे लेफ्ट साइड में, कहाँ लेफ्ट साइड में, जैसे आप देख रहे हैं मेरी साइड में, जैसे आपके सामने ये वाली पीरियोडिक टेबल लगी हुई है, ठीक है। तो इसके लेफ्ट साइड कौन सी, ये वाली, क्योंकि आपका लेफ्ट साइड तो ये वाला होगा ना, आपका लेफ्ट साइड तो होगा ना, तो लेफ्ट साइड में यहाँ पे S-Block होता है, यहाँ पे पी ब्लॉक होता है, बीच में डी ब्लॉक होता है, नीचे एफ ब्लॉक होता है। तो अपन ने क्या करा, इसको पढ़ेंगे अपन, ठीक है। पी ब्लॉक अपन ने पढ़ लिया, इसको पढ़ेंगे अपन, S-Block को पढ़ेंगे, देन डी को पढ़ेंगे, नीचे एफ को पढ़ेंगे। मतलब तीन ब्लॉक पढ़ने आपको, एक तो ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, ठीक है। तो सबसे पहले शुरू कर रहे हैं अपन S-Block, ठीक है। तो S-Block की अगर मैं बात करूं तो S-Block में आपको दो रो देखने को मिलती है, सिंपल बात बता रहा हूं, ठीक है। दो रो देखने को मिलती है। इन दोनों रो को अगर मैं नाम दूंगा तो इसको बोलते हैं भैया इनका कौन सा ग्रुप होता है, पहले ग्रुप से स्टार्ट होती है तो इसको बोलते हैं फर्स्ट ग्रुप, इसको बोलते हैं सेकंड ग्रुप। आपको पता होगा कि पीरियोडिक टेबल में 18 ग्रुप होते हैं, 18 ग्रुप होते हैं, 7 पीरियड होते हैं। 7 पीरियड में से भैया आपको बात करना होगा S-Block में कौन कौन से पीरियड चलते हैं। तो यार देखो S-Block में तो सारे पीरियड आते हैं, ऐसे तरह से जाते हैं पीरियड, ठीक है ना। 7 के 7 पीरियड में S-Block प्रेजेंट होता है। लेकिन अगर मैं बात करूंगा ग्रुप की तो ग्रुप में केवल आपको दो ग्रुप मिलते हैं। कौन कौन से, एक तो फर्स्ट ग्रुप, एक सेकंड ग्रुप। केवल दो ही ग्रुप में केवल दो ही ग्रुप में बसा होता है आपका क्या, S-Block. तो आपको ध्यान रखना है कि इसमें दो ही ब्लॉक होते हैं, ठीक है। उसके बाद में बोला जाएगा कि भाई इसको S-Block के एलिमेंट क्यों कहते हैं, भाई इसमें यहाँ पे जो एलिमेंट प्रेजेंट है इनको S-Block के एलिमेंट क्यों कहा जाता है। इसके पीछे रीजन होता है कि यार इसका जो इलेक्ट्रॉन होते हैं इनका अपन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के बाद में इसका जो कॉन्फ़िगरेशन आएगा उसमें जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होगा वो लास्ट इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा S-Block में, ठीक है। कहाँ पे करेगा, S-Block में। ये चीज़ आपको लिखनी है, लिखो यहाँ पे लास्ट इलेक्ट्रॉन। पता करने के बाद भाई पता कैसे करेंगे अपन, last electron enter in S block, ठीक है। लास्ट इलेक्ट्रॉन कहाँ पे एंटर करेगा, S-Block में। जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कौन लिखेगा, मैं लिख के दिखाऊंगा आपको, सब अच्छे से आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे सिंपल चीज़ यही थी। उसके बाद मैं एक छोटा सा जनरल आइडिया मैं बता दूं कि जो आपका ये फर्स्ट ग्रुप है, आपका जो सेकंड ग्रुप है, तो इस फर्स्ट ग्रुप को एक अलग ही स्पेसिफिक नेम से जाना जाता है, जिसको नाम होता है भाई, जो फर्स्ट ग्रुप के होते हैं इन सारे एलिमेंट को बोलते हैं अल्कली एलिमेंट, ठीक है। अल्कली या अल्काली बोल दो इसको, कैसे बोल दो आप, ठीक है, अल्काली एलिमेंट बोल देते हैं। और जो सेकंड है ना उसको बोलते हैं अल्काली अर्थ मेटल, ठीक है, ए मेटल, क्योंकि आपको पता होगा कि यार फर्स्ट को अल्कली बोलते हैं, इसको अल्कली अर्थ मेटल बोलते हैं, ठीक है। याद रखेंगे कैसे कि भाई फर्स्ट वाले को तो केवल अल्कली बोलते हैं और इसमें क्या अर्थ ऐड हो जाएगा अलग से, अल्कली अर्थ मेटल मेटल बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको चीज़ें ध्यान रखनी है, इसमें कोई इश्यू नहीं है, बहुत आसान है, बहुत सिंपल है, ठीक है, कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं, बिल्कुल भी दिक्कत लेने वाली बात नहीं है, बहुत आसानी से अपन इसको कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में बात करेंगे किसकी, अपन बात करने जा रहे हैं कि भाई जो फर्स्ट ग्रुप है और जो सेकंड ग्रुप है इसमें कौन कौन से एलिमेंट होते हैं। तो आपको पता होगा कि सबसे पहले अपन बात करेंगे तो फर्स्ट में लिथियम होता है, फिर ना होता है एन ए सोडियम, फिर उसके बाद पोटेशियम होता है, ठीक है, लीना के रब से आप ऐसे याद रख सकते हैं, आर रूबिडियम, देन होता है सीजमियम, ठीक है, उसके बाद एक होता है एफ आर, मतलब लीना के रब से फरियाद, ऐसे बोलते हैं। हाइड्रोजन सबसे ऊपर लिखा होता है, हलीना के रब से फरियाद, लीना के रब से फरियाद, हिंदी में याद करने का तरीका है। देन अपन बात करें इसकी B E M G C A S R B A, इसको याद कैसे करते हैं, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, यहाँ पे नीचे आ रहा जाता है, इसको छोड़ दो, ये नीचे के दोनों काम नहीं आते, ये भी नहीं आते, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं, जो एफ आर होता है इसको बोलते हैं रेडियो एक्टिव, रेडियो एक्टिव, ठीक है भाई, इसको रेडियो एक्टिव बोलते हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको करनी है और कौन सी नहीं करनी है, ठीक है। ये बेसिक चीज़ें हैं। फर्स्ट में मैं आपको बेसिक चीज़ें पढ़ाता हूँ ताकि आपका बेसिक से बेस बने, उसके बाद में अपन थोड़े लेवल पे ले जाएंगे चीज़ों को। ऐसे करते हुए सारी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सारी मैं आपको बता दूँ। अगर मान लो इसी पहली चीज़ को मैं ना पढ़ा के आपको बिल्कुल टॉप लेवल पर ले जाए ले जाऊँगा ना, तो आपको उड़ जाएगी चीज़ें, आपको समझ में नहीं आएगी भैया क्या चल रहा है। तो मैं इस तरह कोशिश करता हूँ अगले पाँच से दस मिनट या बीस मिनट या पंद्रह मिनट ऐसे हो कि आप बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे तो अपन एस ब्लॉक स्टार्ट करते हैं, आप डिटेल में एस ब्लॉक पढ़ेंगे तब भी इन्हीं चीज़ों से मैं स्टार्ट करता हूँ आपको बिल्कुल बेस से। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी चाहिए कि भाई चीज़ें कैसे शुरू हो रही है, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है और इनको ध्यान में रखा करो हमेशा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा हाइड्रोजन की, ठीक है, उसके बाद लीनियम की, लिथियम की, उसके बाद बात करूँगा एन ए की, सोडियम की, लीना। इनका क्या करूंगा मैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूंगा। सबसे पहले मेरे को बताओ हाइड्रोजन में कितना एटॉमिक नंबर होता है, एक, लिथियम का कितना होता है तीन, सोडियम का कितना होता है ग्यारह। इसका लिखूंगा तो इसका वन एस में कितना आएगा, वन आएगा, ठीक है, तीन है, one S two, two S one, simple बात है।
देन ग्यारह का one S two two S two, electronic configuration लिखना तो मैंने बता ही दिया आप लोगों को, वन एस टू, ठीक है, सेकंड लाइन में one S two, two S two, two P six हो गया। उसके बाद थ्री एस वन, बोलो गिनो कितने हो गए, छः दो आठ दो दस एक ग्यारह। तो आपको समझ में आया होगा कि भाई अगर मैं बात करूंगा किसकी, इस वाले एलिमेंट की, फर्स्ट एलिमेंट की, ठीक है, फर्स्ट ग्रुप की बात करूंगा तो इसमें आपको S one S one S one, मतलब लास्ट जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे मैंने लिखा था, वो जो लास्ट इलेक्ट्रॉन है वो एंटर कर रहा है किसमें, S ब्लॉक में, S ब्लॉक में, S ब्लॉक में। साथ में एक चीज और आपको बहुत अच्छे से दिखाई दे रही होगी, जो एंटर कर रहा है ना भैया वो हमेशा एक ही इलेक्ट्रॉन आ रहा है, ये हो सकता है दो भी हो जाए, लेकिन यहाँ पे कितने, एक ही इलेक्ट्रॉन आपको देखने को मिल रहा है। लास्ट इलेक्ट्रॉन में जो S ब्लॉक में जा रहा है वो कितना जा रहा है, एक इलेक्ट्रॉन जा रहा है। तो आप देख सकते हैं, आपको कुछ आइडिया लग सकता है कि अगर लास्ट में एक ही इलेक्ट्रॉन जा रहा है तो इसका जनरल फॉर्मूला मैं बना सकता हूँ। तो इसका जो फर्स्ट है इसका जनरल फॉर्मूला होता है भाई एन एस वन, मतलब एस में कितना रहेगा, वन इलेक्ट्रॉन रहेगा, एन एस वन हो गया इसका फॉर्मूला। आप अपने हिसाब से लिख लेना एन एस वन, ठीक है। यहाँ पे क्या अच्छे से नहीं हुई चीज़ें तो खराब हो चुकी थोड़ी, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं एन एस वन। इसी बीच मैं बात करूंगा दो की, तो आपको देखने को मिलेगा जो एस है उसमें टू इलेक्ट्रॉन जाएंगे, तो आप लिख सकते हैं एन एस टू, ठीक है। इसको ऐसे लिख सकते हैं जैसे मैं बता दूं आप लोगों को। इधर कौन कौन से आएंगे, एम जी आ गया, ठीक है, शुरू से लिखा देता हूँ, चलो बी का लिखा देता हूँ, बी का बी एम जी सी, ये तीनों का लिखा देता हूँ आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो भाई सबसे पहले मुझे तो बी का एटॉमिक नंबर कितना होता है, चार नंबर होता है, इसका बारह होता है, इसका कितना होता है, ट्वेंटी होता है। सिंपल बात है, दाता है, मैं उन्नीस था या बीस हो गया, ग्यारह था या बारह हो गया, या तीन था या चार हो गया। अब लिखो क्या होगा, इसी फॉर्म में लिखना बिल्कुल ईजीली, चार one S two two S two, देखा टू एस टू आ गया, बारह है one S two two S two two P six three S two, twenty है one S two two S two two P six three S two three P six, ठीक है। उसके बाद कितने हो गिन लो एक बार, छः और दस हो गए, दो कितने हो गए बारह छः अट्ठारह हो गए, थ्री पी सिक्स, उसके बाद में फोर एस टू, इतना आएगा क्या? हाँ बोलो मेरे को, क्या एस में गया लास्ट इलेक्ट्रॉन? बिल्कुल लास्ट में गया। साथ में बोलो एस में कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, दो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, इधर भी दो आ रहे हैं, इधर भी दो आ रहे हैं, इधर भी दो आ रहे हैं। इसका मतलब क्या? इसका मतलब है कि इसका जो जनरल फॉर्मूला जो है वो आपको नजर आएगा ये वाला एन एस वन, यहाँ पे एन एस टू। क्या आप इस तरह से लिख सकते हैं? क्या इस ब्लॉक आपको पूरा दिमाग में फिट हो चुका है कि भैया इसमें दो रो थी, ठीक है, एलिमेंट कौन कौन से, एटम कौन कौन से, हीलियम नियोन, गलत बात है हीलियम नियोन नहीं होते हैं भाई, क्या होते हैं बोलो, कुछ भी जो फ्लो बना दिया मैंने, बात बोल दिया आपने, हीलियम नियोन आर्गन। बात करें इनर्ट गैस की, अबे नालायक को इनकी बात करो ना, फर्स्ट की सेकंड की, कौन कौन सा कंफ्यूज करूंगा आप लोगों में, फिर भी बोल रहा हूँ, है hydrogen lithium N A K फिर उसके बाद पोटेशियम, पोटेशियम तो इसमें आता है सेकंड में, फर्स्ट में नहीं आता, इसमें आता है हलीना के रब से फरियाद, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, ये वाला हलीना के रब से फरियाद, B M G C S R B A, ठीक है, ये वाले सारे आ चुके हैं। इसका जनरल फॉर्मूला क्या होता है, एन एस वन, इसका क्या होता है, एन एस टू, ठीक है। इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में सारा लिखवा दिया, सारी चीज़ें हैं। लास्ट इलेक्ट्रॉन किसमें जाता है, लास्ट इलेक्ट्रॉन, लास्ट इलेक्ट्रॉन किसमें जाता है, S-Block में जाता है। इस तरह से चीज़ें होनी चाहिए जिसमें आपका सारा कंप्लीट होगा मामला, कोई दिक्कत नहीं, कोई इश्यू नहीं, कंप्लीट है। उसके बाद मैं अपन डिटेल में पढ़ा देता हूँ मैं आपको एक बार फिर से, एक बार फिर से मैं क्या करूँगा, डिटेल में पढ़ा देता हूँ किसको, फर्स्ट ए को। जो भाई फर्स्ट ए आपका दिख रहा है ना, फर्स्ट वाला, इसको क्या क्या बोल सकते हैं, इसको बोल सकते हैं फर्स्ट ए भी बोल देते हैं इसको, फर्स्ट ए, या इसको बोल देते हैं अल्काली मेटल, ठीक है, दो चीजें बोल सकते हैं, तो फर्स्ट ए बोल दो, अल्काली मेटल इसको बोल दो, ठीक है। उसके बाद में आपको ध्यान रखना पड़ेगा ये क्या होता है, यहाँ पे लिखना, ये क्या होता है भाई, हाईली इलेक्ट्रो पॉजिटिव मेटल होते हैं। क्या होते हैं, हाईली इलेक्ट्रो पॉजिटिव, मतलब देखो सबसे पहले मैं बात करूंगा पॉजिटिव एलिमेंट्स होते हैं, सबसे बड़े होते हैं, उसके बाद साइज घटती जाती है ना, ठीक है, सारे सबसे बड़े थे होंगे ना अल्काली मेटल पीरियोडिक टेबल में, इसके बाद तो घटेगी ना साइज। अगर ग्रुप की बात करूंगा, पीरियड की बात करूंगा तो पीरियड में तो होंगे भाई, इधर इधर जाएंगे तो पीरियड में सबसे छोटे होते हैं या बड़े होते हैं, सबसे बड़े होते हैं, सबसे आगे आते हैं, तो ये चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में जनरल फॉर्मूला की मैंने बात करी थी, जनरल फॉर्मूला आपका होता है एन एस वन, साथ में इसका कभी कभी आपको ये भी नजर आएगा कि N minus one S two P six N S one, ठीक है, P six N S one, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं बहुत अच्छे से कि भाई मैंने क्या लिखा है आपको चीज़ें, वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वाला भी फॉर्मूला बन के नजर आता है, ये बहुत ही हैवी लेवल है, एडवांस में क्वेश्चन आते हैं इसके, एडवांस में जेईई मेंस में तो कभी नहीं आया, एडवांस में आते हैं, लेकिन फिर भी कभी कभी आ लेता है, क्योंकि यार हो सकता है कि आपसे थोड़ा एक्स्ट्रा पूछ ले, जब एक्स्ट्रा पूछ ले तब भी आपके वन शॉट से क्वेश्चन आ रहा होगा, ठीक है, बड़े बड़े लेक्चर देखने की जरूरत नहीं, वन शॉट से ही क्वेश्चन आ रहा होगा आपका। कैसे आएगा, क्योंकि यार पता है ना मुझे क्वेश्चन कहाँ से पूछ सकता है, छोटा सा है। अब इसका रीजन तो आपको पता, लेकिन इसका रीजन कैसे नहीं पता, सेम इसका ही रीजन इसका बैठता है, कैसे बैठता है, जैसे मैं बताता हूँ आप लोगों को कि मैंने किसकी लिखाई थी पहले वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसका लिखाया था भाई, एल आई का लिखाया था तीन नंबर होता, उसके बाद में एन ए का लिखाया था ग्यारह नंबर होता, उसके बाद के का लिखाया था नाइनटीन नंबर होता। अब बताओ मुझे इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे एल आई का तो क्या होगा, one S two two S one, simple बात है। तो यहाँ से तो आपको देखने को मिला एन एस वन वाला, मतलब टू एस वन वाला देखने को मिल गया। मैं बात करूंगा किसकी, ग्यारह एन ए, तो इसका कैसे आएगा, one S two two S two two P six three S one. अब बताना मुझे, इसमें लिख देता हूँ इसका भी one S two two S two two P six three S two हो गया भाई, सिंपल है। कितना हो देखो कितने हो सकते, नाइनटीन लिख रहे हैं ना आपको, दस हो गए। उसके बाद में one S two two S two three S two three P six कितना हो गया, एटीन हो गया। फिर यहाँ पे क्या होगा, फोर एस वन होगा, सिंपल बोलो, यहाँ भी मैंने नहीं लिखा है उसका कोई दिक्कत नहीं, इश्यू नहीं है, फोर एस वन हो गया। अब बताना मुझे इसका फॉर्मूला कैसे फिट बिटवाता हूँ मैं आपको यहाँ पे, जो बड़ा होता है ना इसमें कैसे फिट बैठता है बता रहा हूँ आपको कि यहाँ पे क्या बोलता है एन माइनस वन। सबसे पहले मुझे इतना बताना कि यहाँ पे एन कितना है, इसमें एक दो दो तीन, एक दो दो तीन तीन चार, तो एन होता है सबसे बड़ा नंबर, सबसे बड़ा नंबर, सेल नंबर सबसे बड़ा कौन सा है, तो यहाँ तो सबसे बड़ा सेल नंबर जो है वो है तीन। तो वो क्या बोल रहा है कि भाई एन माइनस वन करेंगे तो एस टू में आएगा, एस टू वाला, तो यहाँ पे तीन है, ठीक है, तीन है ना, तो तीन यहाँ लिखो, तीन माइनस वन मतलब two S two, two S two दिख रहा है आपको, ये वाला टू एस टू दिख रहा है, सिंपल बोलो टू एस टू दिख गया आपको, टू एस टू दिख गया। उसके बाद क्या आ रहा है P six N S one, तो आपको क्या दिख गया भाई P six N S one, मतलब एन तो वही आ गया ना, उसके बाद पी तो ये आएगा सिंपल जो आपको मैं लिखा रहा हूँ, ठीक है। पी में आ रहे हैं छह इलेक्ट्रॉन, देख लो पीछे, बाकी लास्ट में देखो एन एस वन मतलब एन कितना तीन, इसमें कितना एस वन, बताओ इसका फॉर्मूला बैठा कि नहीं बैठा, इतना डिटेल में जाएंगे तब भी, बाकी इसका तो बैठ ही रहा है, यहाँ भी बैठ रहा है, लेकिन ऐसे भी कर सकते हैं। इसकी बात करेंगे इसके वाले की, भाई यहाँ पे देखो एन कौन सा है, चार है, ठीक है, चार यहाँ पे रखेंगे, चार माइनस एक कितना हो जाएगा three S two, three S two में थ्री एस टू कहाँ गया भाई, यहाँ से चल रहा है फॉर्मूला, ये लो three S two, three P six, three P six, N S one, four S one. चलो बताओ आसान है क्या बिल्कुल चीज़ समझ में आया आप लोगों की, मैंने क्या बताया कि यार देखो यहाँ से सिंपल सिंपल बैठ रहा है, ठीक है, ये वाला तो सारा बैठ ही रहा है, इसको भी कर ही लेंगे, बहुत ईजी है, बहुत आसान है, ठीक है। और एक एक्स्ट्रा चीज़ लिखा है मैंने आपको जो बिल्कुल नज़दीकी चीज़ों से आपको हैवी करा देगी, मतलब आपको एकदम रहता है ना लेवल की चीज़ें करा देना, बहुत शानदार तरीके से चीज़ें हो जाएगी, ठीक है जी। सेकंड बात बात करेंगे अपन आज, सेकंड है, इसको दो भी बोल देना, साथ में बोलेंगे अल्कली अर्थ मेटल, ठीक है, ये चीज़ें करनी है आपको, कोई इश्यू है इसमें कर लोगे आप, बहुत सिंपल है, ठीक है। इसको ये बोलते हैं यार आज क्या दिक्कत होगी ना, मैंने क्या अभी शाम को मैं नहाया था सारे दिन, तो मैं आज संडे था ना, मतलब मतलब कल वीडियो आ रही है आपकी, मैंने संडे को शूट करी रात में, ठीक है, कल के दिन ये तो वीडियो कल जाएगी ना आपके, मतलब आज वीडियो आ रही है अभी, मैंने कल संडे को शूट करी रात में, अभी टाइम हो रहा है रात का बारह बज के तैंतीस मिनट, ठीक है, बारह बज के तैंतीस नहीं, बारह बज के उनचास मिनट, घड़ी पीछे चल रही है, ठीक है। तो इस चलेगी दो घंटे क्लास होगी, दो तीन बजे तक शूट हो जाएगी। तो अभी मैं रात में नहा के बैठा था यहाँ पे, तो मैंने क्या शैम्पू कर लिया था संडे वनडे ना, तो मैंने शैम्पू कर लिया था बालों में, तो बिल्कुल ऐसे फैल रहे हैं, देखो इधर से इधर इधर जा रहे हैं, तो बार बार इधर को पकड़ के रखना पड़ेगा यार, क्या करे, है ना, इधर जाते हैं मेरे बाल, बहुत होता है ना सिल्की बाल है तो इधर चले जाते हैं बिल्कुल नज़दीकों में, तो फिट नहीं रहते। मैं चाहता हूँ कि बिल्कुल पकड़ के बैठ जाए, जम के होता है ना बाल, कभी कभी किसी के बाल देखोगे ना आपने बिल्कुल टाइट टाइट से बिल्कुल अड़े हुए बोलते हैं ना जिसको, गुस्से गुस्से, वैसा नहीं है मेरे, ऐसे घूम जाते हैं थोड़ी, ऐसे करूँगा देखो ऐसे सीन हो गया ना, तो ये ख़राब हो जाता है मामला, इसलिए थोड़ा सा देखना पड़ता है, इसके चक्कर में पता ही नहीं चलता, आधे यहाँ से गिर जाएंगे आधे इधर गिर जाएंगे, बहुत प्रॉब्लम होती है इंसानों के जीवन में, ठीक है। यहाँ एग्जाम की दिक्कत चल रही है और लोगों के मतलब मेरे अलग ही प्रॉब्लम चल रही है, कोई बात नहीं, चलो अब भाई इसका जनरल फॉर्मूला क्या होता है, इसका जीएफ का मतलब क्या होता है भाई, जनरल फॉर्मूला कितना होता है, एन एस टू होता है, सिंपल बात है, तो आप जानते ही हैं। साथ में इसका भी अलग से होगा एक एन माइनस वन, ठीक है, वहीं से बनाई मैंने चीज़ें, S two P six N S two. अब आप समझ गए होंगे भाई लास्ट है वो कर देगा, और P six N S two तो आता ही है, यहाँ पे देख लो, ये देखो P six N S two आता ही है, और यहाँ पे देखो तीन है, तीन माइनस वन करेंगे टू एस टू आ रहा है, तीन माइनस टू एस टू आ रहे हैं, बहुत सिंपल है यार बच्चों, तो बताने वाली चीज़ है ना, जहाँ तक नहीं बताई मुश्किल हो जाएगी, बताने के बाद बहुत आसान हो जाएगी। ये तो जीवन का रूल है, जीवन का रूल ही है कि जहाँ तक नहीं बताओ चीज़ें मुश्किल लगती, बताने के बाद सीखने के बाद बहुत आसान है। इसका मतलब है ओवरऑल अगर थिंकिंग की बात करूँ मैं तो सिंपल है, नीट का एग्जाम भी सिंपल है, बड़ा गेम नहीं है, लेकिन भाई कंसिस्टेंट होकर पढ़ाई करनी पड़ती है, मेहनत कंटिन्यू करनी पड़ती है, डरना नहीं है, उसके बाद आसान हो जाती है चीज़ें। जैसे बी की बात करूँगा, एम जी की बात करूँगा, ठीक है, सी की बात करूँगा, देखो भाई यहाँ से कितना तीन था, ये चार था, सॉरी चार था भाई, तीन तो लिथियम का होता है, ठीक है, ये चार था, एम जी कितना बारह होता, सी कितना ट्वेंटी होता। अब बोलो कैसे करेंगे चीज़ें, ऐसे करेंगे, देखो बी फोर आ रहा है तो क्या लिखेंगे अपन, one S two two S two, बारह आ रहा है, one S two two S two, ठीक है, उसके बाद में टू पी में कितना आएगा, सिक्स जाएगा, बाद में जाएगा थ्री एस टू, ठीक है भाई, नंबर गलत हो जाए तो देख लेना यार, अभी है ना ऐसे ऊपर से करा रहा हूँ चीज़ें। ट्वेंटी आ रहा है, one S two two S two two P six ten हो गया, three S two three P six eighteen हो गया, four S two four S two, बोलो अब बताओ आप, इससे वही चीज़ हो जाएगी क्या, एस टू सिंपल मिल रहा है। देखो इसमें देखते हैं कि एन माइनस वन, एन कौन सा तीन आ रहा है, तीन माइनस वन मतलब two S two, two S two दिख रहा है, two P six three S two, simple बात है। यहाँ पे देख लो चार आ रहा है तो यहाँ शुरू हो जाएगा three S two three P six three S two three P six N S two, last का फाइनल ये वाला, ये वाला, ये वाला। तो ये वाली चीज़ें हैं जो बहुत आसान है, बस आपको पढ़नी होती है, बाकी सब चीज़ें बहुत सिंपल है, ठीक है। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जहाँ से आता है कि आपको एस ब्लॉक और पी ब्लॉक दोनों को मिला के मैंने क्या बोला था कि इनको बोलते हैं भाई नॉर्मल, ठीक है, या फिर representative element, representative, representative element बोलते हैं इसको। एलिमेंट लिख लो यहाँ पे, एलिमेंट, सिंपल बात है। डी ब्लॉक को क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन बोलते हैं, और एफ ब्लॉक को क्या बोलते हैं, इनर ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। लेकिन एस और पी ब्लॉक को क्या बोलेंगे अपन, नॉर्मल एलिमेंट बोलेंगे। ऐसा पूछ लेते हैं, एलिमेंट देंगे आपको, चार एलिमेंट दे देंगे, वो एस और पी ब्लॉक का होगा, और पहचानेंगे, आपसे बोलेंगे कि इनमें से बताइए कौन सा नॉर्मल एलिमेंट है, तो आपको देखना पड़ेगा कि इनमें से कौन सा एलिमेंट है जो आपको बिल्कुल पी या एस ब्लॉक में से नजर आ रहा है, ठीक है। आप कर देंगे आराम से, आपका क्वेश्चन हो जाएगा, माइनस के ना मिलके आपको मिलेंगे प्लस के चार नंबर, ठीक है भाई। करोगे क्या आप लोग इस चीज़ को, कर लेंगे, कोई आसान है क्या, बिल्कुल आसान है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब इसके बाद क्यों कि यार इसको नॉर्मल या ये वाला सीन जो बताया मैंने आपको, ये क्यों बोलते हैं, इसका रीजन होता है, छोटा सा रीजन की कोई मतलब नहीं है, लेकिन फिर बता देता हूँ। इसका जो अल्टीमेट सेल होता है ना, अल्टीमेट सेल, अल्टीमेट जो सेल होता है ना, वो क्या होता है, इनकम्प्लीट होता है, इनका अन, इनका क्या होता है ना, अल्टीमेट सेल जो होता है वो इनकम्प्लीट होता है। इसका रीजन है कि ये वाली चीज़ें दिक्कत आती है यहाँ पे। इसमें कोई इश्यू है क्या? कोई इश्यू नहीं है। चलो जैसे मैं बताता हूँ अल्टीमेट सेल का मतलब क्या, इनकम्प्लीट कैसे होता है, अल्टीमेट सेल क्या होता है, इनकम्प्लीट कैसे होता है, वो बताऊँ कि अगर मान लो आपके पास में कोई भी मेटल आ रहा है, कोई भी एलिमेंट आ रहा है जो एस या पी ब्लॉक से आ रहा है, ठीक है भाई, जैसे मैंने ये मान लो एक्स आ गया, यहाँ पे एक्स आ गया, कुछ भी ले लेता हूँ मैं रेंडम, ठीक है, मेरे को समझाना है आपको तो काम हो जाएगा आपका। अब इसका है one S two two S one, अरे भाई देखो यहाँ से एक चीज़ सीखने को मिलेगी आपको, जो जानते होंगे अच्छी बात है, नहीं जानते होंगे उसके लिए और भी अच्छी बात है, ये वाला सीन है। तो मुझे इतना बताओ आप लोग कि इनमें से कौन सा सेल है जो कंप्लीट है, बोलो मुझसे। यहाँ पर आ रहा है one S two S complete है, वन एस टू कंप्लीट है, यहाँ पे टू एस वन, एस में कितना, एस में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, दो आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कितना आ रहा है भाई, यहाँ पे आ रहा है एक, और यहाँ पे एस टू कंप्लीट आ रहा है, दो कंप्लीट भरे हुए हैं, कंप्लीट सेल है क्या, मैं क्या बोल रहा हूँ, कंप्लीट सेल है क्या यहाँ पे, सेल या सब सेल, वो समझना बात को, सेल या सब सेल। मैं बोल रहा हूँ कि यार देखो वन एस टू कंप्लीट है, टू एस वन, टू आना चाहिए, वन है, ये वाला काम है, ठीक है, one S two two S two, यहाँ से दोनों से कौन इनकम्प्लीट है, ये वाला ऊपर का। तो मैं क्या लिखूंगा कि भाई मेरा नॉर्मल है रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट है, जो ये वाला होगा ये वाला नहीं होगा, क्योंकि इनकम्प्लीट कहाँ है सेल, इसमें, इसमें तो है लेकिन इसमें तो है लेकिन इसमें नहीं है नीचे वाले में। तो मैं क्या लिखूंगा कि ये वाला होगा नॉर्मल या अल्टीमेट सेल, इसका खाली है, ठीक है, इनकम्प्लीट है, इसका तो कंप्लीट नहीं है, या फिर कंप्लीट है इसका नहीं है, ये वाली चीज़ है ना, सिंपल बात। क्या बोली मैंने कि इसका अल्टीमेट जो सेल बोल रहे हैं अपन, अल्टीमेट सेल जो क्या है इनकम्प्लीट है, लेकिन इसका कंप्लीट है क्योंकि इसमें दोनों चीज़ आ रहे हैं। लेकिन ये चीज़ को बोल के ना मैं शर्मिंदा नहीं करूँगा आपको, और मैं क्या बोलूँगा कि इसका जो सेल है ना वो क्या इनकम्प्लीट है, दोनों का ही, दोनों का कंप्लीट है। आप बोलेंगे भैया ये कैसे हो पा रही चीज़ है कि आपको साफ साफ दिख रहा है कि एस में दो इलेक्ट्रॉन आते हैं, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं, यहाँ पे एस में एक है तो ये तो इनकम्प्लीट होगा। लेकिन भाई ध्यान रखना एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ से निकल के आती है, बहुत बेसिक चीज़ है, ठीक है, बच्चों को नहीं आती, मैक्सिमम बच्चों को नहीं आती, मेरे को भी नहीं आती थी पहले, ठीक है, जब मैं पढ़ रहा था फर्स्ट फर्स्ट में एक दो साल तक मेरे को समझ नहीं आती थी क्या सेल सब सेल, समझ लिया एस कंप्लीट है। लेकिन ध्यान रखो कि सेल का मतलब क्या होता है, सेल का मतलब होता है ये एक दो तीन चार, ये वाले जो आपके एस पी डी एफ होते हैं ना, इनको बोलते हैं भाई सब सेल, लिख लेना ऊपर में, इसको बोलते हैं सेल, इसको बोलते हैं सेल, इसको बोलते हैं सब सेल। तो भाई यहाँ पे सब सेल कंप्लीट है, यहाँ पे सब सेल इनकम्प्लीट है, लेकिन जो सेल होता है ना, सेल होता है भाई दो। अब आपको पता है टू में कौन कौन से आते हैं, टू एस भी आता है और टू पी भी आता है। सिंपल बोलो आता है कि नहीं आता है। वन में क्या आता है, वन में आता है वन एस ओनली। तो ये वाला पूरा सेल कंप्लीट है, लेकिन टू वाला टू एस टू पी, जब टू पी आएगा वो कंप्लीट भरा रहेगा तब जाके बोलेंगे ये सेल कंप्लीट है, क्योंकि अगर यहाँ तो एस ही आ रहा है तो भैया टू पी गायब है, मतलब ये वाला सेल अभी इनकम्प्लीट है। तो यहाँ यही बात हो रही है, अल्टीमेट जो सेल है वो इनकम्प्लीट होता है। तो भैया बोलो क्या अभी इनकम्प्लीट होगा कंप्लीट होगा, आप बोलेंगे इनकम्प्लीट होगा, क्योंकि भैया टू एस के साथ में तो अभी टू पी भी आना चाहिए जब जाके कंप्लीट होगा ये, ठीक है। तो छोटी सी चीज़ है, लेकिन बहुत बड़ी एग्जाम के लिए, ठीक है। जब आप सीख जाएंगे तो फिर आपको आसान लगेगी। जब मैं सीखा नहीं था मेरे को बहुत मुश्किल लगती थी, क्या सेल सब सेल कौन सा क्या, अब मैं सीख गया जिसका मतलब मेरे को आसान लग रही तो आपको भी आसान लगेगी, ठीक है। ऐसा कोई बड़ा गेम नहीं है कि भाई चीज़ें नहीं आएगी, चीज़ें आएगी, लेकिन बस चीज़ें समझ नहीं होती है। चलो जी, तो ये बेसिक चीज़ें बात हो रही थी, अपनी बेसिक चीज़ों के बारे में बात करी। बेसिक चीज़ें क्या होती है, किन चीज़ों पे आपको फोकस करना चाहिए, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, बेसिक चीज़ें क्या होती है, सारे मैंने बता दिए आप लोगों को। अब इसके बाद में अपन बात करने जा रहे हैं कि जो आपका एस ब्लॉक है, ठीक है, आपका जो S-Block है उस S-Block की साइज का मैटर क्या होता है, क्योंकि अपने पीरियोडिक टेबल में साइज के बारे में क्वेश्चन कर रहे थे, साइज से क्वेश्चन आता है, लेकिन साइज का मैंने बता दिया है कि नीचे जाएंगे तो साइज बढ़ेगी, यहाँ से लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे, लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे तो साइज क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। और क्या करेंगे, अप टू डाउन, ऊपर से नीचे की तरफ जाएंगे, ऊपर से नीचे की तरफ जाएंगे, साइज बढ़ेगी क्योंकि सेल बढ़ेंगे, ओके। और अपन लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे, मतलब लेफ्ट से राइट की तरफ जाएंगे तो क्या हो जाएगा, साइज, साइज घटेगी, नीचे बढ़ेगी, इधर साइड घटेगी। सिंपल बात है, बहुत बेसिक चीज़ है, ये पढ़ाने की चीज़ें नहीं है बिल्कुल भी, कहीं कहीं किताबों में देखने को मिलेगी, ये मिलेगी भाई मेरी कॉपी में, मेरे शब्दों में मिलेगी, कॉपी में नहीं मिलेगी। कॉपी में अलग चीज़ें लिखाऊंगा मैं। और ध्यान रखना, जो शब्दों की चीज़ें होती है ना वो हमेशा याद रहती है। कॉपी की लिखी हुई चीज़ भूल जाते हो आप, लेकिन शब्दों की कही हुई चीज़ें कभी ज़िंदगी में नहीं भूलोगे आप लोग। तो इसलिए मैं जो फोकस कर रहा हूँ चीज़ों पे, शब्दों पे जो बात कर रहा हूँ ना, शब्दों को ध्यान रखो। कॉपियाँ बहुत मिल जाएगी आप लोगों को यार, मार्केट में बहुत नोट्स मिलेंगे, बहुत किताबें मिलेगी, लेकिन उन किताबों से काम नहीं चलता है, शब्दों से काम चलता है। इसलिए टीचर की वैल्यू होती है। अगर किताबों से काम चल रहा है ना तो टीचर की वैल्यू कोई नहीं करेगा। टीचर की वैल्यू कब है, जब उसको शब्दों में पावर है, और अपने शब्दों में पावर चलती है, ध्यान रखना ये चीज़ों को। तो भाई यहाँ पे बात कर रहा हूँ किसकी, मैं साइज की, ठीक है, साइज की बात कर रहा हूँ, साइज की बात कर रहा हूँ। साइज का मैंने समझा दिया, नीचे बढ़ेगी इधर घटेगी, सिंपल बात है, कुछ कंप्लीट है, कुछ भी आ जाएगा। दो लाइन है, आपको दो लाइन मैंने बता दी, इस ब्लॉक में कोई सा भी आएगा, नीचे जा रहा हूँ साइज बढ़ती जाएगी, इधर घट जा, घटती जाएगी, सिंपल बात है, इसमें कोई बड़ा इश्यू नहीं है। फिर भी मैं लिखवा देता हूँ कि अगर मैं इधर जाऊँगा या फिर मैं इधर जाऊँगा तो मैं इधर जा रहा हूँ, ठीक है, लेफ्ट टू राइट मूव कर रहा हूँ तो मेरी साइज क्या हो जाएगी भाई, साइज मेरी इंक्रीज होगी, डिक्रीज होगी, डिक्रीज होगी, सिंपल है। अगर मैं ऊपर जाऊँगा, ठीक है, मतलब नीचे आ रहा हूँ मैं ऊपर से, ऊपर से नीचे आ रहा हूँ तो मेरी साइज क्या बढ़ेगी, घटेगी, बढ़ेगी, घटेगी, बोलो बोलो बोल भाई क्या हो जाएगी, मन में बोलो ना यार, जैसे मैं बोल रहा हूँ ना, जैसे मैं बोलता हूँ आपसे बोलो तो अपने मन में बोला करो कि भाई हाँ बढ़ेगी घटेगी। मैंने क्या बोला कि इधर ऊपर से नीचे जाऊंगा तो साइज मेरी बढ़ेगी या घटेगी, बढ़ेगी, इंक्रीज होगी। अगर मैं लेफ्ट टू राइट मूव करूंगा तो मेरी साइज इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी, बोलो डिक्रीज होगी। क्या डिक्रीज होगी, कब होगी, जब मैं लेफ्ट टू राइट मूव करूंगा और मैं अप टू डाउन जाऊंगा, अप टू डाउन जाऊंगा तो मेरी क्या हो जाएगी, साइज इंक्रीज हो जाएगी। सिंपल है, आसान है, बहुत सिंपल है, ठीक है जी। अपने पास में दो दो एलिमेंट है, एक इसमें एक इसमें। सिंपल मैं एग्जाम्पल लिखा दूंगा, जैसे एल आई लिया मैंने, एन ए लिया, के लिया, आर बी लिया, सी एस लिया, सिंपल बात है। इधर से मैं क्या लूंगा, बी लूंगा, एम जी लूंगा, सी ए लूंगा, एस आर लूंगा और बी ए लूंगा। मुझे इतना बताओ, इनके साइज का ऑर्डर बताओ। सबसे पहले तो इसकी बात करूंगा कि यार मैं जा रहा हूं लेफ्ट टू राइट मूव कर रहा हूं, फिर अप टू डाउन करूंगा। मैं पहले लेफ्ट टू राइट करूंगा, उसके बाद अप टू डाउन करूंगा। तो यार मुझे बताओ कि इधर से इधर जाऊंगा तो मेरी साइज बढ़ेगी या घटेगी? इधर से इधर जाऊंगा तो, इधर से इधर जाऊंगा तो मेरी साइज घटेगी, घटेगी या बढ़ेगी? आप बोलेंगे सिंपल है, साइज घटेगी तो गाइड घटेगी, तो घटने का क्या ऑर्डर आएगा? घटने का ऑर्डर आएगा कि इधर की साइड जाएगा मामला, कहाँ जाएगा? इधर का बड़ा होगा, इधर का छोटा होगा, सिंपल बात है। अगर मैं बात करूं कि ऊपर से नीचे जाने की बात, तो अगर मैं यहाँ से नीचे जाऊंगा, ली से एन के जाऊंगा, मतलब लिथियम से सोडियम की तरफ जाऊंगा तो मेरी साइज बढ़ेगी, सिंपल बात है कि नहीं, साइज बढ़ेगी। फिर मैं इधर जाऊंगा तो मेरी बढ़ेगी, फिर मैं इधर जाऊंगा तो फिर मेरी साइज बढ़ेगी। मैं इसमें बात कर लूँ, नीचे की तरफ जाऊँगा साइज मेरी बढ़ती जाएगी, मतलब जिसके तरफ मैं अपना मुँह खोलूँगा उसकी साइज बढ़ जाएगी, ठीक है भाई, सिंपल बात है, सिंपल बात है। उसके बाद में मैं बात करूँगा इधर की, एन एस एम जी, मतलब मैं इधर से इधर जा रहा हूँ, इसका मतलब मेरी साइज इधर बढ़ रही है, किधर बढ़ रही है, इधर बढ़ रही है, इधर बढ़ रही है, इधर बढ़ रही है। बोलो क्या बोलो, क्या बोला मैंने? बहुत आसान चीज है, साइज का तो इश्यू नहीं है, बाकी सब चीज़ों में इश्यू होता है साइज का, लेकिन यहाँ पे नहीं, साइज का बहुत मैटर करती है ना चीज़ें, तो साइज का ध्यान रखा करो, साइज की बातें क्या अच्छी चल रही है। जब तुम आगे जाओगे तो बहुत पता चलेगा तुम्हें कि क्या साइज होती है किस चीज़ों की, ठीक है जी, तो ध्यान रखा करो। सिंपल बात तो यही है कि आप लोगों को क्या समझना है कि नीचे जा रहा हूँ मैं, नीचे जा रहा हूँ तो नीचे जा रहा हूँ तो मेरी क्या होगा, मेरी साइज बढ़ रही है, नीचे जाने पे साइज बढ़ती है, और लेफ्ट टू राइट जाने पे साइज क्या होती है, डिक्रीज होती है, कम होती है, सिंपल है ना। तो ये वाला सारा मैंने लिखा ही दिया आप लोगों को, सारी चीज़ लिखा दी मैंने, फिर तो क्या बचा भाई, कुछ नहीं बचा। अब अगर मैं बात करूं कि इस S-Block में सबसे मिनिमम, मिनिमम से मिनिमम साइज किसकी होगी, तो आप बोलेंगे कि यहाँ से लिथियम बेरिलियम, आपको बताएं इन दोनों के नीचे जाएंगे तो साइज बढ़ेगी, ठीक है। तो भैया मेरे ख्याल में आ रहा है कि साइज सबसे छोटी होगी इन दोनों में से होगी किसी की, क्योंकि यहाँ से जाऊंगा बढ़ेगी, यहाँ से जाऊंगा बढ़ेगी, तो भाई इधर तो नीचे सारी बढ़ती बढ़ती नजर आ रही है, लेकिन इन दोनों में देखना पड़ेगा। तो अगर मैं इन दोनों में देखूंगा तो इन दोनों में या, या इन दोनों में से, तो भाई ये भी बढ़ा रहा है तो ये वाला छोटा है। अब देखो इससे देखना, इधर जाऊँगा तब भी बढ़ेगी, इधर जाऊँगा तब भी बढ़ेगी, तो इसका मतलब है कि भाई इसके सबसे छोटी होगी। अगर मान लो मैं इसकी मान लूँ तो इधर देखो, इधर तो बढ़ रही है, लेकिन इधर से आने पे इसकी बढ़ रही है, मतलब ये भी किसी से बड़ा है, तो इसका मतलब है ये तो नहीं होगा, ये वाला होगा। तो मैं क्या लिख दूंगा, सबसे मिनिमम साइज है ना बी ही मिनिमम साइज, मिनिमम साइज ऐसे लिख देता हूँ मैं, मिनिमम साइज बी का मिनिमम। अब बात करेंगे कि उसकी मैक्सिमम साइज की, तो मैक्सिमम का मतलब क्या समझ रहे हो आप लोग कि नीचे जाने में साइज बढ़ती है, नीचे जाने में साइज बढ़ती है, तो भाई नीचे गए साइज बड़ी बड़ी बड़ी, तो इसका मतलब इन दोनों में से किसी का होगा, इन दोनों में से देखो इधर बढ़ेगी सी एस का होगा, तो आप सिंपल बोल देंगे, दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है इसमें कि भाई सी एस की कम होगी ज़्यादा होगी, आप लिख देंगे सी एस का मैक्स होगा साइज, किसमें, S-Block में, सिंपल बात है। करोगे कि नहीं, कोई इश्यू आएगा इसमें? नहीं आएगा भाई, सिंपल है यार। चलो अगले क्वेश्चन कर लो, अगले क्वेश्चन करेंगे यार। जैसे क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ पर, लिखो एग्जाम्पल के फॉर्म में बात करेंगे। एग्जाम्पल एल आई प्लस हो गया, प्लस चल रहा है मतलब एक एक इलेक्ट्रॉन सबसे निकल रहा है, साइज बराबर इंक्रीज या डिक्रीज होगी लीना के, ठीक है। R B plus C S plus हो गया। अब मैं बात करूं बी प्लस टू, आपको पता होगा बी में जो ये वाला सेकंड है यहाँ पे एन एस टू होता है, मतलब दो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, प्लस टू की आती है, B M G plus two, C A plus two, S R plus two, B A plus two. कोई इश्यू क्या? नहीं। अब बताओ लीना के रब से मतलब नीचे जाने साइज बढ़ रही है तो साइज मेरी कहाँ बढ़ेगी? इधर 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 इधर, तो ये वाला मेरा सारा ऑर्डर आ गया भाई। साइज का मैंने दोनों ही तो अपने पास में दो ही तो ग्रुप है, दो ही ग्रुप का मैंने हर चीज़ लिखवा दी आपको। अब आपको लग रहा है कि भैया यहाँ के बाद भी कोई अलग से क्वेश्चन आएगा, तो इसका मतलब है भैया वो एस ब्लॉक से क्वेश्चन नहीं आएगा, फिर तो किसी और ही ब्लॉक से क्वेश्चन आएगा, क्योंकि आपको लगता है इन सारे एलिमेंट मैंने लिखवा दिए, ठीक है। साइज का क्वेश्चन आएगा जिससे बाहर कुछ क्वेश्चन आ सकता है क्या, आप बताओ मुझे, खुद प्रैक्टिकली सोचो, प्रैक्टिकली सोचो इस चीज़ को तो यार। भाई जितने सारे मैंने लिखवा दिए इसके बाहर से क्वेश्चन कहाँ से आएगा भाई? इसका मतलब तो फिर इसके बाहर से क्वेश्चन आ रहा है साइज का, इसका मतलब है कि भैया एस ब्लॉक से क्वेश्चन नहीं है, अगर है तो अपने कॉपी से आएगा। फिर इसके बाहर कहाँ से आएगा? पी ब्लॉक से आएगा, डी ब्लॉक से आएगा या एफ ब्लॉक से आएगा। तो पी ब्लॉक मैंने पढ़ावा दिया है, डी ब्लॉक अभी पढ़ाऊंगा, एफ ब्लॉक भी पढ़ाऊंगा, उसके बाद बोलो क्वेश्चन कहाँ से जाएगा। फिर सारे ब्लॉक पढ़ा दी, सारे एलिमेंट पढ़ा दी, सारी चीज़ पढ़ा दी मैंने आपको, फिर बोलो क्वेश्चन बाहर से आएगा, क्वेश्चन जा ही नहीं सकता ना, बाहर जा ही नहीं सकता भाई। तो सोचने वाली बात है, आप मैं नहीं बोला हूँ, खुद बोलो आप, ठीक है जी। चलो अगला पॉइंट लिखेंगे, साइज हो गया। अब अपन बात करेंगे हाइड्रेट एनर्जी की, ठीक है, सॉरी मतलब हाइड्रेट साइज की एनर्जी काम आएगी, लेकिन हाइड्रेट साइज लिखो, साइज की बात चल रही है ना पहले, तो हाइड्रेट एनर्जी तो इनमें काम आएगी। लिखो हाइड्रेट साइज क्या होती है। हाइड्रेट साइज इतनी से होती है भाई, ध्यान रखना, सिंपल बोलना, बहुत आसान चीज़ बता रहा हूँ आप लोगों को कि हाइड्रेट साइज मतलब पानी में डालने के बाद में उसकी साइज का क्या इंक्रीज होता है। हाइड्रेट कर रहे हैं ना तो पानी निकाल रहे हैं, पानी डाल रहे हैं, वो चीज़ें होती है, सिंपल बात है। तो यहाँ पे अगर मान लो एल आई प्लस मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकला, पानी में डाल ली चीज़ें, पानी निकाला, ठीक है, L A N A K plus C H plus, तो यहाँ भी मैटर यही चलेगा, मतलब साइज का ऑर्डर यही रहेगा। इसमें कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आप लोगों को पता है ना भाई, क्या पता है कि साइज का ऑर्डर तो यही चलता है। यहाँ पे लिखो साइज का ऑर्डर, ठीक है, लीना के ये वाली चीज़ें, ये तो साइज का ऑर्डर है जो बताया मैंने आप लोगों को। हाइड्रेट एनर्जी का मत समझना इसको, हाइड्रेट साइज नहीं है, हाइड्रेट साइज तो मैं बताऊंगा अभी, ये वाली हाइड्रेट साइज है, हाइड्रेट साइज, ठीक है। तो भाई मुझे इतना बताओ कि नॉर्मल साइज ये वाला होता है, इसको लिख देना यहाँ पर नॉर्मल, नॉर्मल साइज ये वाला होता है, नीचे जाने बढ़ रहा है। अगर मैं इसको, इसको मैं क्या करूंगा, इसको मैं एक्वस में डालूंगा, मतलब पानी में डालूंगा, तो चीज़ें क्या हो जाएगी, तो इसका उल्टा हो जाएगी चीज़ें, एल आई की बढ़ेगी साइज किसमें, एक्वस मीडियम में, ए क्यू, ठीक है। उसके बाद में एन ए प्लस की बढ़ेगी साइज किसमें, एक्वस मीडियम में, एक्वस मीडियम में। देन इसकी साइज बढ़ेगी किसकी, के प्लस की, किसमें, एक्वस मीडियम में। भाई देखो सिंपल बात है क्या, मतलब जहां तक बड़ी साइज थी छोटी हो जाएगी पानी में डालने के बाद में, इसलिए पानी में कभी मत डालना चीज़ों को, ठीक है। वो चीज़ समझ में आया आप लोगों को। इसके बाद में अपन बात करेंगे इसकी हाइड्रेशन एनर्जी की। हाइड्रेशन एनर्जी एंथैल्पी लिख लो, अच्छा लगेगा आपको, ठीक है जी। ये किस पे डिपेंड करती है, ये डिपेंड करती है वन अपॉन साइज पे। अब बोलो यहाँ से क्या समझा आपने कि छोटी साइज का हाइड्रेशन एंथैल्पी ज़्यादा होगा, मतलब हाइड्रेशन साइज या एनर्जी जो भी बोल दो, तो छोटी साइज किसकी, एल आई की या किसकी, तो ये उल्टा मामला चला, इस पे ये वाला ऑर्डर हो गया। मैंने यहाँ से बनाया क्वेश्चन, इसका उल्टा किया और यहाँ से आपको फॉर्मूला बना के दे दिया कि भाई ऐसे ऐसे चीज़ें करनी होती है, ठीक है जी। उसके बाद में अगला जो कंसेप्ट आता है अपना होता है भाई मोबिलिटी या कंडक्टिविटी, ठीक है। मोबिलिटी या कंडक्टिविटी की मैं बात करूंगा तो ये किस पे डिपेंड करती है, ये डिपेंड करती है वन अपॉन हाइड्रेशन पे। मतलब देखो जिसका हाइड्रेशन ज़्यादा उसकी मोबिलिटी कम, जिसका हाइड्रेशन कम उसकी मोबिलिटी ज़्यादा। तो आप बता सकते हैं कि यहाँ पे हाइड्रेशन एंथैल्पी जो भी हो रहा है मामला वो किसका ज़्यादा है, देखो इस किसका ज़्यादा है, या फिर बोलो किसका कम है। कम किसका है भाई, बड़ी साइज का। देखो बड़ी साइज का कम है, बड़ी साइज का कम है मतलब मोबिलिटी या कंडक्टिविटी उसका ज़्यादा होगा। बोलो ये सिंपल है कि नहीं। मतलब आप इसको डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते हैं ना, साइज के अपॉन लगा सकते हैं। इसको लिखना बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं लिख सकते, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, एकदम मोटी मोटी बातें होती है ना बिल्कुल बताने वाली, उस फॉर्म में बता रहा हूँ, इस तरह से आप कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत है क्या। उसके बाद यहाँ पे लिख देते हैं अपन एल आई जो होगा ना, अब देखो भाई ऊपर छोटी साइज है, बड़ी जाएगी एल आई, ठीक है। इसके बाद में इधर इधर बड़ी साइज है, छोटी साइज कौन सी, कमी है ना यार, तो आप लिख सकते हैं L I plus I N, least conductivity in alkali metal. Alkali metal की बात कर रहा हूँ, ओनली अल्काली मेटल में क्वेश्चन आता है कि अल्काली मेटल में सबसे कम कंडक्टिविटी शो कौन करता है, लीस्ट, तो आपको लिखना है एल आई प्लस, ठीक है भाई। एल आई प्लस है यहाँ पे, एल आई प्लस माइनस मत लिख देना आप लोग कि भैया यहाँ पे एल आई प्लस माइनस हो गया। तो ये वाली चीज़ें मोबिलिटी कंडक्टिविटी किस पर डिपेंड करी, साइज पे डिपेंड करी, मतलब आप बड़ी साइज का लगा सकते हैं, क्वेश्चन हो जाएगा, या फिर हाइड्रेशन से निकाल सकते हैं। तो ये वाला कंसेप्ट है जो आपको अच्छे से आया होगा, सिंपल बात है ना, बस यहाँ से देखना पड़ेगा आपको, जिसमें आपका काम हो जाएगा। देन अपन बात करने जा रहे हैं किसकी, आई ई की। आई अब आपको पता है तो वन अपॉन साइज होती है, ये तो मैंने पढ़ा दी है, लेकिन फिर भी मैं दोबारा से पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, तो ये चीज़ समझनी चाहिए आपको, ठीक है। इसमें आपको ध्यान क्या रखना है कि भाई स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन का ज़्यादा होता है, इजी है ना। जैसे मैं बात करूंगा कैसे, अगर मैं बात करूं एग्जाम्पल की, लिया मैंने एल आई, फिर मैंने लिया बी ही, तो भाई यहाँ पे क्या होता है छोटी साइज़ का। आप छोटी साइज़ किसकी, इसकी या इसकी, आप बोलेंगे बी की छोटी साइज़ होती है, ठीक है, छोटी साइज़ है तो ये बी की सिंपल बात है, ऐसे लिख दूंगा मैं। छोटी साइज़ इसकी होती है, ठीक है, छोटी साइज़ इसकी होती है तो आप लिखेंगे एल आई बी में यहाँ पे कोई इश्यू नहीं आ रहा कि मैं यहाँ से इधर कर दूंगा छोटी साइज़ की, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर मैं बी और बी की बात करूँगा तो भैया यहाँ पे किसकी छोटी साइज होगी, आप बोलेंगे बी और बी में बी बोरोन की छोटी साइज होगी, तो आप क्या करेंगे ये वाला ऑप्शन लगा देंगे, ये वाला, तो लेकिन ये वाला रॉन्ग हो जाएगा। ऐसा क्यों, क्योंकि आप लोगों को पता है कि भाई जो बी ही है यहाँ पे आता है टू एस टू, यहाँ पे आता है टू पी वन, मतलब यहाँ पे इनकम्प्लीट है, यहाँ पे कंप्लीट है, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन, इसका मतलब इसका ज़्यादा हो जाएगा बी का। ये तो बहुत अच्छे से बता रखी मैंने चीज़ें आपको, लेकिन फिर भी अगर बात चल रही है किसकी, एस ब्लॉक की, तो एस ब्लॉक में मैटर आ रहा है ऐसा, तो इसलिए से मैं सोच रहा हूँ दोबारा से एक बार फिर बता दूँ, आपका रिवाइज हो जाएगा, ठीक है, और मेरा भी मकसद पूरा हो जाएगा। सिंपल है क्या नहीं, सिंपल है। अगला ले लो कि भाई मैं बोरोन और बात कर रहा हूँ, बोरोन बे इसका बी में से किसका ज़्यादा, बी का ज़्यादा करेंगे कि नहीं, आसान है कि नहीं, बोलो, कोई दिक्कत नहीं। अब बात आती है भाई आई वन की और आई टू की। अब मैंने यहाँ पे चिल्ला चिल्ला के बताया था I one कहाँ लगता है, आई टू कहाँ लगता है। जब न्यूट्रल एटम होगा वहाँ पे I one attack करके एक इलेक्ट्रॉन निकालेगा, ठीक, जब एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा प्लस का साइन आ जाएगा, उसके बाद आई टू अटैक करेगा। आई टू अटैक कहाँ करेगा, जहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन पहले से निकल चुका है, मतलब जब वो इलेक्ट्रॉन निकालने जाएगा आई टू अटैक करेगा, तो यहाँ से भैया आपको निकलने के बाद में दो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, एक तो पहले निकल गया, एक खुद निकालेगा, दो इलेक्ट्रॉन निकल चुके, तो आई टू के अटैक के बाद में प्लस टू साइन आएगा। अगर मैं आई I one की बात करूंगा तो भैया बिल्कुल न्यूट्रल पे जाएगा ये, जब I one करेगा तो यहाँ से करने के बाद में यहाँ पे प्लस वन का साइन आएगा। समझ रहे हो ना बात को, तो समझना पड़ेगा, ये डेप्थ की बात है, जो अंदर जाएंगे तब जाके चीज़ें समझ में आती है। तो यहाँ पे मैं बात करूँगा इसकी एन ए की और एम जी की, और यहाँ पे बात करूंगा एन ए प्लस की, आई टू की बात कर रहा हूँ, तो आई टू कहाँ पे लगेगा, जहाँ पे एन ए प्लस आ गया, मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकल चुका है, यहाँ पे कितना हो जाएगा, एम जी प्लस हो जाएगा। अब बताओ इनका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा भाई, एन ए और एम जी में छोटी साइज किसकी, इसकी, सिंपल यहाँ से लगा दूंगा। एन ए प्लस और एम जी प्लस में किसकी छोटी साइज, बड़ी साइज, छोटी साइज इसकी, इसका लगा दूंगा कि मैं बोलूंगा बिल्कुल भी नहीं लगाऊंगा, मैं इसका लगाऊंगा। ऐसा क्यों होता है, ऐसा इसलिए होता है कि एन ए का इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन कितना होता, ग्यारह होता भाई। ग्यारह होने के बाद में अब बताना मुझे, ग्यारह होने के बाद एक निकला तो कितना बचा, दस, तो one S two, two S two, two P six, two P six आ गया, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन आ गया। बारह का कितना होता है भाई, बारह होता है, एक निकला ग्यारह आ गया, तो कितना आएगा, one S two, two S two, two P six, और उसके बाद में three S one, three S one भैया तो इनकम्प्लीट आ गया, कंप्लीट आ गया, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो रहा है, स्टेबल आ रहा है, है ना, फुली फील्ड है पी ब्लॉक, इसका मतलब यहाँ की स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, बढ़ने के बाद में इसका मैटर ये वाला हो जाएगा। जब कब होगा आई टू, इसको बहुत अच्छे से समझ लेना, I one कहाँ लगता है, आई टू कहाँ लगता है। एक बार फिर से बता देता हूँ कि अगर मान लो आपके पास में न्यूट्रल एटम है, जैसे एन ए हो गया, तो यहाँ से जाएगा I one, I one attack करने जा रहा है तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकालने जा रहा है, भाई न्यूट्रल पड़ा रहेगा। जब मैं ला रहा हूँ इसको कि भाई तू जो I one first bar attack करा रहा हूँ कि तू जा एक इलेक्ट्रॉन निकाल के ला, तो ये इंसान आएगा इलेक्ट्रॉन निकालेगा, निकालने के बाद में यहाँ पे क्या हो जाएगा, एन ए प्लस हो जाएगा। सिंपल बात है कि नहीं। जब इसके निकालने के बाद में एक इलेक्ट्रॉन बचा, हमें बोलूँ कि भाई तू दूसरा इंसान जा, इसको मैंने आई टू बोला कि तू जा और इलेक्ट्रॉन निकाल के ला, तो निकालने आएगा तो यहाँ को एन ए प्लस मिलेगा, इसको एक इलेक्ट्रॉन निकला हुआ मिलेगा। जब ये निकाल के एक और इलेक्ट्रॉन ले जाएगा तो यहाँ पे बचेगा कितना, एन ए प्लस टू के हो जाएगा। तो आपको ये समझना पड़ेगा, ये क्या ही समझने की चीज़ें होती है, फिर यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है जी। वन अपॉन साइज तो क्वेश्चन हो जाएंगे, चलो इतना कर देंगे, ये वाला हो गया, लेकिन ये वाला नहीं होगा, नीचे वाला, और यहाँ पे फंस जाएंगे, बोलेंगे आउट ऑफ सिलेबस है, या फिर एक्सेप्शन है, इनऑर्गेनिक है ना भाई, एक्सेप्शन है, लेकिन एक्सेप्शन नहीं, ये आपका एक्सेप्शन है क्योंकि आपने पढ़ा नहीं है। चलो जी कोई दिक्कत नहीं, छोटी बातें चलती रहती जीवन में। अगला लिखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ये भी किस पे डिपेंड करता है, साइज पे, और ये बहुत छोटा है भाई, है ना, बहुत आसान चीज़ है। इसमें क्या होता है ना, बहुत दिक्कत नहीं होता, यहाँ पे कोई भी रोला नहीं है ऐसा कॉन्फ़िगरेशन का, कुछ भी नहीं, सिंपल बोलो एल आई लिया, के लिया, आर बी लिया। अब भाई ऐसे मत समझना नीचे नहीं लिखा तो भाई गायब हो गया, इसका मतलब समझ लिया करो यार, कॉमन सेंस है चीज़ों का लेके। छोटी साइज का ज़्यादा होगा तो ये वाला ऑर्डर में लगा दूंगा बिना किसी डर के और भाव के, ठीक है, डर ही नहीं है यहाँ पे कुछ कि कुछ लगा दूं मैं जीवन में, नहीं नहीं कुछ नहीं लगाऊंगा। अगला लिखो एमपी, मेल्टिंग पॉइंट पानी का, किसका भी ले लो, मेल्टिंग पॉइंट सिंपल है कि नहीं, सिंपल है बोलो। अब देखो भाई एमपी हो गया आपका, एमपी किस पे डिपेंड करता है बोलो भाई, बोलना पड़ेगा, मेटालिक बॉन्ड पे। मेटालिक बॉन्ड आप समझ गए होंगे इसके पे डिपेंड करता है, वन अपॉन साइज पे। छोटी साइज का मेटालिक बॉन्ड ज़्यादा होता है, ठीक है, छोटी साइज का ज़्यादा होगा। अब आपसे बहुत चीज़ें निकलेगी, अगर छोटी साइज है तो क्या बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा होगी या कम होगी, आप बोलेंगे बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा होगी। अब बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा होगी मतलब बॉन्ड लेंथ कम होगी। बहुत सारी चीज़ें हैं भाई, कनेक्टेड है चीज़ें, तो बस आपको करना आना चाहिए कैसे करना है, चीज़ें करेंगे उसके बाद तो चीज़ें आसान हो जाएगी। तो यहाँ से देख लो, एमपी देख लो, कुछ भी देख लो, आप ऐसा सोचो ना यार कि छोटी साइज़ का साइज़ घट रही है, मतलब छोटी साइज, छोटी साइज एमपी ज़्यादा आसान है कि नहीं। लो एल आई की बात करूँगा, एन आई की बात करूँगा, के की बात करूँगा, आर बी की बात करूँगा, सी एस की बात करूँगा। अगर मैं आपसे बोलूँ मेल्टिंग पॉइंट की बात बताओ भाई, मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, ऐसे लगा दूंगा, क्योंकि मेरे पास में सौ परसेंट जो बात हो रही है साइज की, छोटी साइज का एमपी ज़्यादा, अगर मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा मतलब समझो फील लेना बात को कि छोटी साइज है, ठीक है, छोटी साइज हमें तो भाई जो होता है ना दिखने में छोटी चीज़ें होती है वो बहुत भयंकर होती है, ध्यान रखना, बड़ी चीज़ें होती है ना दिखने में होती है वो, है ना, तो ये बात ध्यान में रखना, छोटी चीज़ों में बहुत पावर होती है, चाहे किसी भी चीज़ के बारे में सोच लो आप, ये सोचने की पावर आपके ऊपर है, मैं कुछ नहीं बोलूँगा।
ठीक है जी, जैसे कुछ एक्सेप्शन की बात कर लेता हूँ जो आपके दिल दिमाग में हमेशा छाया रहता है कि भाई फर्स्ट ए है और सेकंड ए है, बताओ दोनों में से किसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा। एक्सेप्शन नहीं है भाई, सिंपल चीज़ है क्या फर्स्ट ए का सेकंड ए का, क्योंकि छोटी साइज का ज़्यादा होता है, तो छोटी साइज किसकी, फर्स्ट ए की सेकंड ए की, सेकंड ए की, क्योंकि लेफ्ट टू राइट मूव करूंगा तो साइज डिक्रीज होगी या इंक्रीज होगी, इंक्रीज होगी या डिक्रीज, बोलो डिक्रीज होगी। फर्स्ट में क्या आता, एल आई आता, इधर क्या आता, बी आता, भाई किसका ज़्यादा, इसका ज़्यादा, कोई दिक्कत है क्या, कोई दिक्कत नहीं सर, करेंगे कि नहीं करेंगे। चलो जी अगला पॉइंट ले लो, हार्डनेस ऑफ मेटल, कि भैया और पढ़ाओ ना इसमें, इसमें क्या पढ़ाऊँ भाई, चार तो मेटल है इसमें, चार एलिमेंट है एस पी, S-Block में, ठीक है, सारा कुछ तो पढ़ा दिया मैंने, और ये उधर से वन शॉट और चल रहा है, ये भी डिपेंड करेगा hardness of metal metallic bond पे, ठीक है, साथ में डिपेंड करेगा वन अपॉन साइज पे, छोटी साइज का मेटालिक बॉन्ड ज़्यादा होगा या कम होगा, ज़्यादा होगा, साइज छोटी मेटालिक बॉन्ड ज़्यादा, मेटालिक बॉन्ड ज़्यादा मतलब हार्डनेस ज़्यादा। अब आप बताओ छोटा बॉन्ड को तोड़ना आसान है, सिंपल, दोनों एक ही चीज़ है, आसान है हार्ड, अलग अलग चीज़ है, तो आप बोलेंगे छोटे बॉन्ड को तोड़ना उतना ही हार्ड होगा जितना बड़े बॉन्ड को तोड़ने में। आपको पता होगा बड़ी रस्सी या सॉरी बड़ा डंडा ले लिया कोने, मतलब बोलते हैं ना लकड़ी वकड़ा कुछ भी, पेड़ से तोड़ लिया आपने बड़ी सी, तो बड़ी को तोड़ना आसान होता है, छोटे को तोड़ना आसान नहीं होता है। ये चीज़ मैंने आपको बताई थी जब मैंने फुल में पढ़ाया था। अब मैं फुल कहाँ पढ़ाता हूँ आपको पता होगा, ये फुल कोर्स मैंने पूरा केमिस्ट्री पढ़ाया हुआ है बहुत डेप्थ में। कहाँ पे पढ़ाया हुआ है, माई स्कूल पे, सर्च करना यूट्यूब पे माई स्कूल Lokesh Gurjar के नाम से, जहाँ पे पूरी केमिस्ट्री मैंने डिटेल में क्वालिटी से पढ़ा रखी है, एक बार जाके देखना। लेवल है चीज़ों का मजा है, जो वन शॉट में दे रहा हूँ ना, ये तो वन शॉट है, उससे बेहतरीन चीज़ें हैं। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन लिखेंगे अपन एक छोटा सा, देखो कि भाई फर्स्ट डे और सेकंड डे की बात करेंगे अपन। सिंपल बात है कि अपने पास में दो ही ग्रुप थे, तो फर्स्ट डे सेकंड डे में क्या होगा भाई, छोटी साइज किसकी, सेकंड डे की, तो मामला किधर सेट होगा, इधर सेट होगा, मतलब बड़ी साइज में छोटी साइज में, छोटी साइज में ज़्यादा सेट होएगा। तो मैं बात करूँ किसकी, हार्डनेस की, तो हार्डनेस किसका जाएगा, B M G C A S R B A. तो भाई मुझे इतना बताओ कि इसमें से किसका होगा, छोटी साइज इसका, इसका, इसका। लेकिन अगर मैं बात कर लूँ किसकी, सॉफ्टनेस की, जैसे आप सॉफ्ट हो, सॉफ्टनेस की बात करूँगा तो किधर जाएगा, इधर जाएगा मात्रा, ठीक है, मतलब बड़ी साइज का हो जाएगा सॉफ्ट, बड़ी साइज सॉफ्ट होगी, आपको पता है बड़ा बॉन्ड जल्दी टूटता है, थोड़ा सॉफ्ट होगा, छोटा बॉन्ड हार्ड होता है क्योंकि टूटता नहीं है। तो ये चीज़ें भी जो ध्यान रखनी पड़ती है आपको, ठीक है जी। तो इसमें आपको इतना टेंशन नहीं लेने का कि भाई क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, आप करते जाएंगे, करो। सोल्यूबिलिटी की बात हो रही है, सोल्यूबिलिटी है ना, ऐसे लिख लो, solubility in in liquid N H three, ठीक है भाई। सोल्यूबिलिटी अलग होती है जो पानी वाला में होती है, ये होती है लिक्विड एन एच थ्री में। सोल्यूबिलिटी किस में हो रही है, लिक्विड एन एच थ्री में हो रही है। तो यहाँ से चीज़ें समझने की क्या होती है कि भाई solubility in liquid N H three, तो एन एच थ्री भाई आपको ऐसे देखने को मिलेगा एन एच एच, ये वाला एच, एक एच यहाँ पे लगेगा, ठीक है। तो भाई एन में और एच में से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज़्यादा है, कम, एन की ज़्यादा, तो इसके इलेक्ट्रॉन को इधर खींचेगा ये, तो यहाँ तो हो जाएगा प्लस का, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस का साइन आएगा, मतलब इलेक्ट्रॉन इधर से इधर खींच ले, नेगेटिविटी जिसकी ज़्यादा होती है इलेक्ट्रॉन को खींचता है, सिंपल बात है, आपको पता होगा, ठीक है। उसके बाद में अब मैंने यहाँ पे लिया मेटल, ठीक है, जैसे मेटल कौन सा एस ब्लॉक का कोई सा ले लिया मैंने, के एन ए, ठीक है, कुछ भी ले लिया मैंने। तो इसको क्या करूँगा मैं, सोल्यूबल करूँगा। तो भाई सोल्यूबल करने के बाद जो मेटल है ना, पहले तो टूटेगा, एक में टूटेगा, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा, एम माइनस आ जाएगा, ठीक है, सॉरी प्लस आ जाएगा, एम ए इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा ई वन का, ठीक है। तो ये क्या करेगा, इसके साथ में सोल्यूबल हो जाएगा चीज़ों के साथ में, इनके साथ में, इन दोनों का सोल्यूबल होगा। सोल्यूबल होने के साथ में, होने के बाद में यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ पे एक प्रोडक्ट बनेगा। एक तो बनेगा कि जो मेटल है ना, वो मेटल क्या करेगा, एन एच थ्री के साथ में मिलकर क्या बना लेगा, एक कॉम्प्लेक्स बना लेगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ भी लिख लो, एक्स वाई जेड, इसका नंबर नहीं लिख रहा, तो क्या हो गया, प्लस वाला हो जाएगा, मेटल क्या प्लस में जा रहा है, देखो प्लस में, तो यहाँ पे प्लस का साइन हो जाएगा। एक जो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, पहले तो क्या मेटल ने बनाया, इसको साइन को यहाँ लगाओ मेटल को, एक तो मेटल ने बनाया, एक इलेक्ट्रॉन बनाया, इलेक्ट्रॉन अलग से अपना कॉम्बिनेशन बना लेगा, वो क्या बनाएगा, इलेक्ट्रॉन हो गया यहाँ पे एन एच थ्री के साथ में, ठीक है, यहाँ पे कुछ भी ले लो, यहाँ पे एक्स था, यहाँ पे वाई ले लो, यहाँ पे माइनस ले लो। क्या इसमें कोई बड़ा इश्यू है क्या, आप लोगों को समझ में आया क्या? भाई कॉम्प्लेक्स सोल्यूबिलिटी की बात चल रही है, तो यहाँ से मेटल था, मेटल मैंने डाला, मेटल टूटता है एम प्लस में और यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलता है। तो पहले एम प्लस आया, इसने इसके साथ में सोल्यूबल हो गया, फिर इलेक्ट्रॉन आया, यहाँ पे सोल्यूबल हो गया। तो मेटल ने इसके साथ में मिलकर ये वाला कंपाउंड बनाया, मतलब नॉर्मल है चीज़ें समझ नहीं, अभी इसका जो निचोड़ होता है नीचे आएगा समझ में, पहले समझो चीज़ों को कि हाँ भाई यहाँ से आया, इसने बना लिया, इसके आगे क्या है कोई मतलब नहीं, क्या मैं समझाऊंगा चीज़ों तो। तो इसने इसके साथ मिलके ये चीज़ बना ली, इसके साथ मिलके ये वाली चीज़ बना ली, सिंपल बात है भाई, इतना बनाएगा कॉम्प्लेक्स होगी चीज़ें हो जाएगी, क्या पे कोई दिक्कत है क्या। फिर इस चीज़ों से, इन चीज़ों से आपको निकलने के आएगी यहाँ पे चार चीज़ें, ठीक है, चार चीज़ें सीखने को मिलेगी यहाँ से अपन को। अब भाई चार चीज़ें कौन कौन सी हैं जो आपको सीखने को मिलेगी, उसके पीछे का रीजन जानना होता है भाई क्या चीज़ें हैं जो आपको करना है बहुत शांति से। देखो यहाँ से चीज़ें क्या होती है समझने की, वो इंपॉर्टेंट है कि यहाँ से चीज़ें होगी ना, वो होगी भाई देखना कि आपको यहाँ से देखने को मिलेगी पहली कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी, ठीक है, पहली चीज़ देखने को मिलेगी आपको कंडक्टिविटी। अब आपको पता है लिक्विड एन एच थ्री में आपको सोल्यूबल करवा रहे इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, कंडक्टिविटी का मैटर तो चलेगा, ठीक है। साथ में जब इलेक्ट्रॉन है तो पैरामैग्नेटिक का मैटर भी आएगा, भाई पैरामैग्नेटिक है या नहीं, इलेक्ट्रॉन है मतलब अनपेड इलेक्ट्रॉन होगा, सिंपल बात है, तो पैरामैग्नेटिक तो वहाँ पे होगा, कोई दिक्कत है क्या। साथ में होता है भाई रेड्यूसिंग एजेंट। अब आपको पता है रेड्यूसिंग एजेंट क्या होता है, जो क्या करेगा इलेक्ट्रॉन लेगा या देगा, जो इलेक्ट्रॉन देने वाला होता है ना, जो इलेक्ट्रॉन दिया रेड्यूसिंग एजेंट हो गया। रेड्यूसिंग एजेंट क्या होता है, ऑक्सीडाइज एजेंट क्या होता है, रिडक्शन, ये सारी चीज़ें बहुत कॉम्प्लेक्स हैं, ठीक है, इनको अपन करा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। साथ में इनका मैटर जो निकलेगा ना वो निकलेगा यहाँ से ब्लू कलर में, भाई कलर भी देगा। अब आपको पता है डी ब्लॉक एलिमेंट या S-Block एलिमेंट कुछ ऐसे होता है ना जहाँ पे कलर फॉर्म होता है, ब्लू कलर, यहाँ पे कलर लिखो यार ब्लू कलर, ठीक है जी, यहाँ पे ब्लू कलर का मामला चल रहा होगा। देखिए ये चीज़ें निकलेगी। अब यहाँ भी सबसे इंपॉर्टेंट सीखने की बात क्या है कि जो कंडक्टिविटी है ना, कंडक्टिविटी ये केवल एक कंडक्टिविटी एक ऐसी है जो मेटल और इलेक्ट्रॉन दोनों मिलकर करते हैं। मतलब मेटल भी कंडक्टिविटी शो करता है, आपको पता होगा भाई इलेक्ट्रॉन मेटल होगा, कोई मेटल कंडक्टिविटी शो करेगा, इलेक्ट्रॉन तो होगा ही सही। जब मेटल होगा मेटल में इलेक्ट्रॉन होगा, इलेक्ट्रॉन कंडक्शन करेंगे, इधर उधर भागेंगे, मतलब कंडक्टिविटी शो करेंगे। लेकिन जो लास्ट की तीनों चीज़ें ना, यहाँ पे देखो पैरामैग्नेटिक है, मेटल का कोई मेटल नहीं है, रिड्यूसिंग एजेंट है कोई मेटल नहीं है, ब्लू कलर का कोई मेटल नहीं है, यहाँ पे सारा जो मैटर आएगा वो आएगा इलेक्ट्रॉन से, इलेक्ट्रॉन पे बेस है, मतलब आप ऐसे लिख सकते हैं इलेक्ट्रॉन पे बेस है। ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं भाई, लेकिन है ना इनका जो काम है ना बहुत बड़ा है। आप देखना क्वेश्चनों में, आप देखना जो क्वेश्चन आपसे पहले हिलते नहीं थे, समझ नहीं आती चीज़ें, अब इतनी सी चीज़ें पढ़ के वो क्वेश्चन आपसे बिना देखे हिल जाएंगे। मैं तो उम्मीद करता हूँ कि पूरी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री आपने मेरे से पढ़ी, पढ़ने का आप डिटेल में ढंग से पढ़ लेना, आपने समझ के पढ़ लेना भाई, तो पेन भी चलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पेन ऐसे रखेंगे, ऐसे बैठेंगे और क्वेश्चन लगाएंगे टिक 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 टिक। ये मेरी गारंटी है। वन शॉट से नहीं भी हुआ, डिटेल के जो लेक्चर है ना, अभी तो टाइम नहीं है आपके पास में तो नहीं पढ़ पाएंगे, आप लेट आए होंगे मुझसे, है ना। अगर आप पहले आते तो शायद ये चीज़ आपको देखने को मिलती, बाकी वन शॉट से भी चीज़ें हो जाएगी, गारंटेड बोल रहा हूँ। क्वेश्चन आपको यहीं से देखने को मिलेंगे। हर, हर कोई बंदा नॉर्मल से नॉर्मल होगा ना, मिनिमम बारह क्वेश्चन तो कोई भी बंदा करके आएगा मुझसे पढ़ने के बाद में वन शॉट ही, ठीक है। जिसने अच्छे से पढ़ा है, पहले थोड़ी नॉलेज है तो, तो पंद्रह से पंद्रह करेगा, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। मिनिमम से मिनिमम बता रहा हूँ बारह, जो तो भैया कोई भी जिसने एक बार लेक्चर देख गया मेरे, है ना, सारी चीज़ें समझ गया, बारह क्वेश्चन ईजीली हो जाएंगे भाई उसको जाने के बाद में, है ना। इसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं, बहुत आसान है यार, सभी करते हैं भाई, मेरा ही नहीं हर टीचर का आता है, हर टीचर के क्वेश्चन से क्वेश्चन आते हैं, मेरे भी आएंगे, बाकी टीचर सभी के क्वेश्चन आते हैं, लेकिन वो समझने की बात है आप कितना समझ पा रहे हो। आप मेरे साथ साथ समझ पा रहे हैं मतलब कर रहे हैं, आप किसी और सर से पढ़ रहे हैं, उन सर का आपको बहुत अच्छा समझ में आ रहा है तो मतलब आपके क्वेश्चन बनेंगे, गारंटेड है, ठीक है। अगर आपको मेरा आ रहा है तो मेरे से बनेंगे, ठीक है। लेकिन मेरा थोड़ा सा ईजी है ना, और मेरी जो लैंग्वेज वो भी मैं ईजी कर में बताता हूँ, क्योंकि बात होती है पढ़ाने की कि एक होता है जो बहुत फाइटिंग मारता है टीचर, सॉरी है ना, माफ़ करना, नॉर्मल बता रहा हूँ, इंग्लिश में बातें बोल रहा है फटाफट, है ना, इंग्लिश के वर्ड बोल रहा है, बड़ा से रहता है ना झाड़ना, वो चीज़ें करता है। लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं है, इंग्लिश बोलना मुझे भी आता है, इंग्लिश मेरे को भी बोलनी आती है शब्दों का यार, लेफ्ट राइट मूव ये सब चीज़ें मैं जानता हूँ, ठीक है ना। लेकिन फिर भी मैं ऐसी चीज़ें नहीं करता, क्योंकि यार सामने वाला जो बंदा बैठा है ना, जो बच्चे हैं, वो इंग्लिश में इतने एक्सपर्ट नहीं होते, चाहे इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहा हो तब भी भैया हिंदी बात करता है, ठीक है। तो उसको वो चीज़ें ज़्यादा समझ में आएगी जो उसको घर की लैंग्वेज है। अगर तुम्हारे घर में इंग्लिश चल रही है टोटल, तो भाई तो फिर तो अलग चीज़ हो जाएगा, लेकिन आप हिंदी जानते हैं तो अगर मैं वो चीज़ें जो आपकी घर की लैंग्वेज में आपको बताऊंगा तो आपके लिए बहुत हेल्प होगी, और वो चीज़ें आपके लिए उतनी आसान होगी करना। तो इसलिए मैं उन चीज़ों में बात करता हूँ तो आपको समझ में आता है, बस मेरा यही प्लस पॉइंट है। लिखो यहाँ पे लिख सकते हैं, अपन लाइन लिखेंगे, ये वाली जो चीज़ थी ना इसके ऊपर लाइन लिखा देंगे, क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा फिर आपका। जो फर्स्ट के एलिमेंट है, फर्स्ट के, इसको बोलते हैं ना आल अल्कली मेटल, metal soluble in liquid NH3 and blue colour appear. ठीक है, मैंने क्या बोला कि जो अल्कली मेटल होते हैं ना सारे फर्स्ट ए ग्रुप के वाले, फर्स्ट ए ग्रुप के, वो सारे सोल्यूबल होंगे, साथ में ब्लू कलर भी देंगे, ठीक है, अपेयर वो करेंगे मतलब जाने के बाद में। इसके पीछे क्या रीजन है आपको पता होगा, बहुत अच्छे से जानते हैं। देन उसके बाद बात करेंगे अपन सेकेंड ए की। इसमें क्या होगा, जो बी और एम जी है, ये भाई यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्ट आता है, B M G does not show, भाई सेकेंड ए में ऊपर के दो है ना, B M G does not show, does not show या does not provide, does not show या does not provide blue colour in N H three, या लिक्विड लिख लो, लिक्विड एन एच थ्री, ठीक है। ये चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। दो पॉइंट छोटे से लिख लो कि भाई आपके पास में डाइल्यूट होगा सॉल्यूशन, डाइल्यूट सॉल्यूशन होगा, एक हो सकता है कंसनट्रेटेड, कंसनट्रेट सॉल्यूशन, आप जानते हैं इन दोनों को, तो थोड़ा सा इतना रख लेना कि जो डाइल्यूट होता है ना भैया, वो हमेशा क्या होता है, पैरामैग्नेट होता है, पैरा लिख लो, पी आर ए मेगा, एक होता है डाया, ठीक है। डाइल्यूट सॉल्यूशन क्या होता है, पैरा होता है, ये वाला होता है डाया होता है। छोटी छोटी चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है, कोई इश्यू नहीं होगा। उसके बाद में अगला क्या करेंगे, ये होता है भाई फ्लेम टेस्ट। अब फ्लेम टेस्ट का मतलब क्या होता है कि जैसे आपने कोई बर्नर लिया, ये वाला बर्नर लिया, ठीक है जी, ये वाला बर्नर आपने लिया, बर्नर लेने के बाद में यहाँ से आपने हीट डाली, हीट डालने के बाद में यहाँ पे आप कोई सा भी मेटल या एलिमेंट जो भी चीज़ें आपने रखी उसको हीट दिया, देने के बाद इसके कुछ इलेक्ट्रॉन है जो निकलेंगे हीट पाके, इलेक्ट्रॉन है ना, हीट पाके निकलेंगे। जब ये ऊपर जाएंगे, ऊपर जाने के बाद ठंडा होंगे, ठंडा होने के बाद में वापस रिटर्न करेंगे, इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएंगे, आना पड़ेगा। तो जब ये वापस आएंगे ना तो ये क्या करते हैं भाई, एक कलर को फॉर्म करते हैं, कलर सो है ना, ये क्या करते हैं, एक कलर को दिखाते हैं जब ये रिटर्न आ रहे होते हैं, ठीक है। पहले जाएंगे फिर आएंगे तो कलर को शो करेंगे। तो इस जो ये कलर, इस कलर को ऑब्जर्व किया साइंटिस्ट ने और आपके लिए मुसीबत बढ़ा दी है। क्या बोला, क्या बोला इन्होंने कि भाई आल जो अल्कली मेटल है ना, all alkali metal in alkali earth metal है ना, alkali earth metal show flame test except, वापस वही चीज आएगी, एक्सेप्ट किसके भाई, सारा करेगा। यहाँ भी सारा मामला सेट, सेट था, बी एम जी ने टांग अड़ाई थी, ठीक है, और यहाँ भी दोनों ने अड़ाई है, कौन कौन से, B M G except B M G, ये वाला ध्यान रख लेना, इन दोनों को ध्यान रखना, ये दोनों बहुत टांग अड़ाते हैं, तो ये वाला सारा सीन चलता रहेगा। तो भैया उन्होंने क्या देखा, पहले गर्म करा, बिना मतलब की बातें, वो मेटल था उसको गर्म किया, इलेक्ट्रॉन ऊपर गए नीचे आए, उन्होंने देख लिया भैया ये कलर शो कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक भी होगी बात, भाई इतना बोल दिया कि भाई कलर शो करते हैं, इसके अलावा सिंपल बात थी यार, यहाँ तक छोड़ देते। लेकिन उन्होंने क्या करा, कितने भयंकर आदमी भाई, वो गाली नहीं दूंगा मैं, खराब आदमी थे भाई, बहुत गंदे थे मेरे हिसाब से तो, मतलब गंदे तो नहीं थे, अच्छे इंसान थे भाई, वो भी साइंटिस्ट भी, लेकिन देखो उनने आपका काम बढ़ा दिया। क्या बढ़ाया कि उन्होंने क्या बोला कि भाई जो आपका एल आई है ना, समझ रहे हो अभी क्या आएगा, एल आई जो है, एन ए जो है, के जो है, सी ए जो है, सॉरी यार सीधे उधर आ गया ना, एल आई जो है, एन ए के, ठीक है, आर बी जो है आपका, सी एस जो आपका, इधर से आपका क्या आता है भाई, B M G C A S R B A. भाई सारे एलिमेंट जो है ना, उन्होंने क्या करा, तुम्हारे लिए मुसीबत बढ़ा दी। मुसीबत कैसे बढ़ाई कि इनके कलर के नाम भी लिख दिए कि भाई इनके कलर के नाम ये वाले, सारे कलर तो देते ही हैं, लेकिन कौन कौन सा कलर देंगे, है ना, वो भी दिया उन्होंने, तो भाई वो तो लिखना पड़ेगा। लेकिन इन दोनों ने बहुत अच्छा किया बेचारों ने, इन्होंने कहा हम तो नहीं देते कलर भाई, थोड़ा सा हेल्प करेंगे, इन दोनों का कलर का नाम भी होता, दो नाम और बढ़ते, इन दोनों ने नहीं दिया, तो यहाँ से लिख देना इनका, सबसे पहले इनका लिखो सम्मान के रूप में कि भाई तुमने कलर नहीं दिया, बहुत अच्छा किया, हमारा काम बचा लिया थोड़ा सा, ठीक है। इसका क्या होता है भाई, एल आई का, इसका होता है क्रिम्सन रेड, क्रिम्सन रेड देता है ये, ये देता है भाई गोल्डन येलो, ये गोल्डन येलो देता है, ये देता है वॉयलेट, ठीक है, ये देता है भाई रेड वॉयलेट, ये देता है भाई ब्लू, ठीक है, इतना ध्यान देना। इधर से बी ए देता है भाई एप्पल ग्रीन, ये देता है भाई क्रिम्सन सेम उसका जैसा एल आई से क्रिम्सन रेड, ये देता है भाई ब्रिक रेड, ब्रिक रेड, ठीक है। आप ऐसा कर सकते हैं भाई, एल आई और एस आर, एल आई और एस आर दोनों सेम देंगे भाई, कौन कौन सा, क्रिम्सन। राइटिंग गंदी है मेरी, कोई दिक्कत नहीं है, सुधार लूँगा जीवन में आगे कभी तो चांस मिलेगा मुझे, ठीक है। तो क्रिम्सन रेड होगा भाई ये वाला, ये वाला, ठीक है, ऐसे का लिख सकते हैं आप लोग। तो इन कलर का ध्यान नहीं देना करना, ठीक है। ये कलर है बहुत काम की चीज़ें यार, इनके नाम है, यहाँ से क्वेश्चन हर बार आता है और इस बार भी आएगा, ऐसी मेरी उम्मीद है, नहीं आता है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगला पॉइंट लिखेंगे अपन रेड्यूसिंग एजेंट, ठीक है। अब भाई रेड्यूसिंग एजेंट होता क्या है, आप इतना बताओ। इलेक्ट्रॉन निकलेगा, सिंपल बात है, रेड्यूस कर रहा है इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को निकाल रहा है, आप समझते हैं बात को कैसे। ये मेटल लिया, गैस एटम होगा, ठीक है, यहाँ से एम प्लस आएगा, ए, ए, इलेक्ट्रॉन निकलेगा, एक इलेक्ट्रॉन देखो एम था, यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकला, यहाँ पे प्लस आएगा कि नहीं आएगा, मेटल पे आ जाएगा, ठीक है। मतलब इसने क्या किया, ये खुद को तो क्या करा, ऑक्सीडाइज कर दिया, मतलब यहाँ से इलेक्ट्रॉन नहीं निकाला, इलेक्ट्रॉन निकाला मतलब साइज बढ़ रही है ना, मतलब ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ रहा है, प्लस आया ना, पहले जीरो था पे प्लस वन आया, इसका मतलब है यहाँ पे ऑक्सीडाइज कर दिया। ये वाली चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आ रहे हैं वो डिपेंड करता है वन अपॉन आई पे, ठीक है, आप तो यहाँ समझो ये वाला लगा देना, आई का मतलब आप जानते ही हैं, आप कर लेंगे, जितने जिसकी आई कम, ठीक है, आर है उसका ज़्यादा, इस तरह से आप करते जाएंगे, काम आपका बहुत ही बहुत ही ईजिली हो जाएगा। ठीक है, जो भी क्वेश्चन लगा देंगे आप कर लेंगे, इसमें कोई बड़ा इश्यू नहीं है। ठीक है जी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ से क्वेश्चन आता है कि कौन हाई कौन कम। ठीक है, तो ये वाली बात करनी होगी आपको कि भाई रिड्यूसिंग जो एजेंट है ना, ये आपसे पूछेगा गैस में, गैस मीडियम में, एक पूछेगा आपसे लिक्विड में मीडियम में। ठीक है, और आपसे पूछेगा कि कौन सा स्ट्रॉन्ग है और कौन सा वीक है, कौन सा स्ट्रॉन्ग है और कौन सा वीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये वाली है कि कौन सा स्ट्रॉन्ग है और कौन सा वीक है, तो ये आपको ध्यान में रख लेना है, जिसमें आपका काम हो जाएगा कि भाई गैस मीडियम में मैं बात करूंगा, गैस मीडियम में तो आप करेंगे ये किसकी है, फर्स्ट की, फर्स्ट ए की, और यहाँ पे मैं लिखाऊंगा सेकेंड ए की, जिसमें आपका गारंटेड काम हो जाएगा। इसके ऊपर कुछ भी नहीं चीज़ें चलती है। ठीक है, इसके ऊपर कुछ भी चीज़ें नहीं चलती गैस और लिक्विड की। ठीक है भाई, ये कर देंगे। बाकी स्ट्रॉन्ग वीक तो आपको दिख ही रहा है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ, गैस में स्ट्रॉन्ग जो होता है आपका वो होता है सी एस, वीक होता है आपका एल आई। ठीक है, अब देखो किससे होगा, नीचे जाएंगे, ए बढ़ेगा, आई क्यों लिखा, आई लिखा था ना, आई आई नीचे छोटी साइज का ज़्यादा होता है कम होता है। आप बोलेंगे कि छोटी साइज का आई किसका होता है, ऊपर ऊपर का टॉप होता है। जब आई का आई जिस देखो आई जिसका ज़्यादा छोटी छोटा आई मतलब उसका आई ज़्यादा। ठीक है, ये चीज़ बताई ना मैंने आपको। तो आई किसका, छोटी साइज़ का, बड़ी साइज़ का, तो वो होता है वन अपॉन साइज छोटी साइज़ का होता है। तो आप इस तरह से देख सकते हैं किसकी बात कर रहा हूँ मैं, स्ट्रॉन्ग साइज़ की। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे भाई, तो यहाँ सी एस होता है, एल आई होता है, यहाँ पे होता है एल आई, ठीक है, यहाँ पे होता है एन ए। आप तो इसको ध्यान रख लेना, छोड़ो चीज़ों को, बी ए बी, बस इसको ध्यान कर लेना जिसमें काम हो जाएगा, बी ए बी, बस इतना है, सिंपल बात है, कोई दिक्कत नहीं। अब आपको लग रहा होगा कि लिक्विड में एल I N A किस पे डिपेंड करता है, तो भैया L I N E depend करता है लिक्विड फॉर्म में एस आर पी पे, एन आई के, एन ए के समझ आ रही है ना बात को, तो एस आर पी होता है। एस आर पी कैसे चलता है मैं लिखाता हूँ आपको। एस आर पी की सीरीज होती है भाई L L I K B A S R C A N A M G. तो मुझे बताओ ये लिक्विड फॉर्म में तो सबसे टॉप पे कौन सा भाई, एल आई है। उसके बाद में देखो ए क्या आ रहा है, ये वाला एन आई। इसके बाद में जो फर्स्ट ए की बात कर रहा हूँ तो एल आई के ये वाला सीन आया। ठीक है, ठीक है, तो सबसे टॉप पे आ गया। सबसे नीचे की बात कर रहा हूँ, सबसे नीचे कौन सा आ रहा है, तो सबसे नीचे ये वाला आ रहा है एन ए, तो सबसे टॉप पे ये वाला हो गया, फिर इसके बाद एन ए आ रहा है डायरेक्ट। ठीक है ना, तो सबसे टॉप पे ये वाला हो गया एल I N I, सबसे वीक हो गया, मैंने सबसे नीचे की बात कर रहा हूँ ना, एस आर पी सीरीज वाली, ये ऐसे बोल सकते हैं ई सी एस इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, वहाँ से एस आर पी निकलता है, वैल्यू निकलती है, किसकी ज़्यादा होती है, इसकी सबसे टॉप पे होती है, इसकी कम होती है। इस फॉर्म में बहुत सारी घपले हैं बीच में, तो आप उन पर ध्यान ना दें, क्योंकि लास्ट का टाइम है, यहाँ पे घपलों पे ध्यान नहीं देना होता है, है ना। मैं तो लिखवा दिया मैंने, तो मेरा काम था।
ठीक है, वो मैंने बता भी दिया है, लेकिन वो आपको समझ में नहीं आया होगा क्योंकि मैंने डिटेल से नहीं बताई चीज़ें। मुझे पता है ना समझ में कुछ क्या नहीं आएगा क्या आएगा, तो इसलिए मैं समझाना नहीं चाहता हूँ आपको, बस मैंने लाइटली बता दिया है। मैं चाहूँगा कि आप इनको ध्यान रखो, ठीक है, काम आपका हो जाएगा। ठीक है, समझना है डिटेल में तो आप भैया मेरी, आप मैंने क्लास करा रखी है इस ब्लॉक, ठीक है, वहाँ जाके देख लीजिए, माई स्कूल पे आपको मिल जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है, ईजी है, कोई दिक्कत नहीं, बहुत आसा, आसान चीज़ें हैं। ठीक है जी भाई, तो इन चीज़ों पे ध्यान रखो, बाकी तो आपको टेंशन लेना ही नहीं है बिल्कुल भी। उसके बाद में एक अगला कंसेप्ट ले लो, रिएक्टिविटी की बात करूँगा, रिएक्टिविटी, रिएक्टिविटी की बात करूँगा। रिएक्टिविटी ये किस पे डिपेंड करता है, वन अपॉन आई पे डिपेंड करता है अभी। इसको देखो, ये वाला कंसेप्ट है, मैंने डायरेक्ट लिखा दिया आप लोगों को, ठीक है, इसको करना काम आपका हो जाएगा। जैसे फर्स्ट ए लिया, सेकंड ए लिया, सबसे पहले मुझे इतना बताओ कि भाई फर्स्ट और सेकंड में साइज की छोटी इधर की इधर की, अब छोटी साइज का आई ज़्यादा होता है, आई ज़्यादा जिसका रिएक्टिविटी कम हो जाएगा, तो आपको इस तरह से कर सकते हैं। देखो यहाँ पे एन ए लिया, यहाँ पे एम जी लिया, इस तरह से हो जाएगा। इसका फॉर्मूला लगा देना, काम आपका हो जाएगा, इसमें बड़ा इश्यू नहीं है। जैसे एग्जाम्पल लिखाऊंगा मैं आपको, अगला लिखो L I N A K R B C S, ठीक है। तो इसमें बताओ, इसमें नीचे जाएंगे तो आई आपका क्या हो जाएगा, आई घटेगा तो आपकी रिएक्टिविटी क्या हो जाएगी भाई, बढ़ेगी, तो नीचे जाने पे नीचे रिएक्टिव हो जाएगा, मतलब सी एस वगैरह सबसे बड़ा सबसे भयंकर रिएक्टिव होता है, ठीक है। तो इसी फॉर्म में यहाँ पे एक चीज़ बनती है कि जो अल्काली मेटल होते हैं ना भाई, alkali metal are highly reactive. ऐसा क्यों? क्यों देखो साइज बड़ी है या छोटी है बताओ, नीचे जाएंगे साइज बड़ी है क्योंकि आपको देखो इधर जाएंगे इधर जाएंगे तो साइज घटेगी ना, हाईली रिएक्टिव ये वाला लिख सकते हैं। इसके कारण में, इसके कारण में इनको कहाँ लिखते हैं भाई, हाईली रिएक्टिव है, कहीं से भी रिएक्शन कर लेंगे काम खराब कर देंगे, तो इनको हमेशा क्या रखते हैं, kept in kerosene, petrol, diesel. Kerosene में रखते हैं इनको, पेट्रोल में रखते हैं, डीजल में रखते हैं, ठीक है। इसका इंपॉर्टेंट रीजन है कि कहाँ कहाँ रखते हैं। उसके बाद में एल आई जो होता है ना, एल आई, उसको रखते हैं भाई केप्ट इन पैराफिन वैक्स, ठीक है। कहाँ से रखते हैं, पैराफिन वैक्स में रखते हैं इसको, एल आई को। ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि लिथियम को कहाँ रखा जाएगा, ये सारी चीज़ें रखेंगे कि इन सारों को इसमें रखा जाता है, लेकिन स्पेशली एल आई को रखते हैं पैराफिन वैक्स में। सबसे बड़ी चीज़ है, बहुत आसान नहीं है, बहुत सिंपल भी नहीं है, ठीक है। इनको कर लेना आप लोग, ईजी है। तो यहाँ तक की चीज़ें आपकी खत्म होती है जो बेसिक पॉइंट होती है। उसके बाद में बात करेंगे अपन एक्शन एंड एक्शन की बात है, भाई कहाँ कहाँ चीज़ें हो रही है। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा किसकी, एक्शन ऑफ एन टू की, ठीक है। एक्शन ऑफ एन टू की मैं बात करने जा रहा हूँ भाई। एक्शन ऑफ एन टू क्या होता है, मतलब जो सोडियम वगैरह हो गया, मतलब जो एस ब्लॉक के एलिमेंट है ना, वो एन टू के साथ में रिएक्शन कर रहे हैं, एक्शन कर रहे हैं, तो उसके बारे में बात करने जा रहे हैं अपन, ठीक है। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जो फर्स्ट ए है, ठीक है, और सेकंड जो ए है, ठीक है, इसमें क्या होता है ना, एल आई ओनली रिएक्शन करता है, बाकी नीचे का नहीं करता है, ठीक है। वो इधर से क्या होता है ना, B M G C A, मतलब उसके साथ में कंपाउंड नहीं बना रहा है, B M G C A S R B A, इसमें क्या करता है ना, इसमें ये सारा करता है, मतलब ये क्या करेगा, आल नाइट्राइड, नाइट्राइड बनेगा ना भाई, आल नाइट्राइड बनाता है। लेकिन आप देखो एल आई तो बना लेगा, ठीक है, लेकिन भाई एन टू के साथ में बाकी नीचे के नहीं करेंगे। जैसे आपको मिल जाए N A plus N two और आपको बनाता मिला एन ए एन थ्री, तो आप बोलेंगे बिल्कुल नहीं बनाएगा, ठीक है। अगर आपको मिले L I plus N two तो ये क्या बनाएगा, एल आई थ्री एन, ठीक है, इधर किधर जाएगा ना एन टू का थ्री, इस तरह बनाएगा, हाँ बिल्कुल बनाएगा, इसमें कोई इश्यू क्या, कोई इश्यू नहीं है, आराम से करेंगे। लेकिन ये वाली चीज़ कभी नहीं बनाएगा, क्योंकि ये वाला सीन यही ध्यान रखनी, ध्यान क्या रखना है कि भाई एक्शन एन टू के साथ में एल आई तो कंपाउंड बना लेगा, बाकी नहीं बनाएंगे, ठीक है, ये वाले और सेकंड ए के सारे बना देंगे, इसमें कोई बड़ा इश्यू नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे क्वेश्चन कराता हूँ मैं आपसे, बी लिया मैंने, साथ में लिया एन टू, क्या ये बनाएगा बी एन टू, भाई बिल्कुल बनाएगा बी थ्री एन, क्योंकि भाई बी तो इधर सेकंड ए में आ रहा है, फर्स्ट ए में आ रहा है, सेकंड ए में आ रहा है तो मैं कर लूँगा, कोई इश्यू नहीं है, बड़े आराम से कर लेंगे, ठीक है, बस आसान है, ऐसी चीज़ें ध्यान रखना, बस आपको काम हो जाएगा। अगला लिख लो एक्शन ऑफ एयर। देखो इन चीज़ों में कुछ चीज़ें छूटी नहीं रही ना, ये तो बिल्कुल डिटेल में चल रही चीज़ें, क्योंकि तो ऐसे तो कराते हैं अपन, इसमें कोई बड़ा इश्यू नहीं है ना, बहुत सिंपल है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आराम से करेंगे आप, ठीक है। एक्शन ऑफ एयर की बात चल रही है, अब भाई एयर की क्या बात होती है, तो आपको ध्यान में रखना है कि यार यहाँ पे छोटी छोटी ध्यान चीज़ें रखनी है। क्या देखनी है कि भाई जो मेटल है सारे एक्शन करेंगे एयर के साथ में, एयर के साथ में रिएक्शन करेंगे और कुछ अलग बना लेंगे, फॉर्म बना लेंगे। जैसे लोहा वोहा अगर होता है तो लोहा क्या करता है ना, वाटर जो एयर है ना, एयर एयर के साथ रिएक्शन करेंगे और भैया उसमें जंग लग जाता है, जंग, ऐसी चीज़ें होती है ना, तो ये चीज़ें मैटर करती है। तो यार देखो यहाँ पे होती क्या है ना, यहाँ पे एक रिएक्शन चलती है कि कोई मेटल है, ठीक है, वो भी कौन सा, अल्कली मेटल, अल्कली मेटल है, इसने रिएक्शन करी किसके साथ में, ड्राई एयर के साथ में, है ना, या फिर मॉइस्चर एयर के साथ में, मॉइस्चर एयर, ठीक है। जो मेटल है आपका वो रिएक्शन करता है एयर में, या तो ड्राई हो या मॉइस्चर होगी। तो जो मॉइस्चर या ड्राई एयर है ना, ड्राई एयर, ड्राई एयर के साथ में रिएक्शन करेगा तो यहाँ से भाई एक ऑक्साइड की एयर बनती है, लेयर बोलते हैं इसको, लेयर, ऑक्साइड की लेयर बनती है। अगर मॉइस्चर करेगा तो यहाँ से बनती है ओ एच या फिर आयोड ऑक्साइड की लेयर, हाइड्रो ऑक्साइड की लेयर, ठीक है। और यहाँ से जो बनेगा ये बनता है भाई टर्निस कलर में, ठीक है, टर्निस बोलते हैं, टर्निस चीज़ें बन जाती है, ओके, टर्निस चीज़ें बन जाती है। तो यहाँ पे, यहाँ पे देखनी पड़ेगी, अगर ड्राई एयर है तो यहाँ पर ऑक्साइड की लेयर बनेगी, ऑक्साइड की, अगर मॉइस्चर एयर है तो यहाँ पे ओ एस की लेयर बनेगी। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, इसमें कोई बड़ा इश्यू नहीं है, ठीक है। ये छोटी छोटी चीज़ें जो आपको ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है जी। इसमें तो यही करना है, कोई दिक्कत है क्या, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद अगला लिखेंगे कि इधर से only L I form oxide, भाई यहाँ से क्या होगा, यहाँ से ओनली एल आई करेगा ऑक्साइड एंड नाइट्राइल, भाई नाइट्राइड बनाता है तो कोई दिक्कत है क्या, नहीं, ऑक्साइड बनाएगा नाइट्राइड बनाएगा, कोई दिक्कत नहीं। सेकंड डे की बात करेंगे, सेकंड है मेटल, ये फर्स्ट है कि फर्स्ट है ना भाई, सेकंड है यहाँ पे लिखो, second a metal form oxide and nitride, ठीक है, तो यहाँ से लिख देंगे आप भाई फर्स्ट टाइम तो वापस वो एल आई करेगा, बाकी इधर तो सारी चीज़ें करेगी, इसमें कोई बड़ा इश्यू नहीं है, ठीक है। ये डायरेक्टली करने की चीज़ें होती है, बस आपको जो याद करना है मैं वही चीज़ें बताते जा रहा हूँ आपसे। अगला ले लो action of H two hydrogen के साथ में। अब यहाँ से सीखने की बातें हैं भाई, यहाँ से क्या सीखने की बातें हैं कि अगर मैं मान लेता हूँ कोई मेटल लिया मैंने, कौन सा कौन सा मेटल लिया मैंने, जो फर्स्ट ए से आया हुआ है, मैंने दूसरा मेटल लिया सेकेंड ए का, ठीक है, दूसरा मेटल मैंने कहाँ से लिया, फर्स्ट ए का, एक लिया मैंने सेकेंड ए का। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसकी एच टू के साथ में रिएक्शन करा रहा हूँ, इसकी भी एच टू के साथ में रिएक्शन करा रहा हूँ, ठीक है, समझी बात आपने। तो रिएक्शन करने के बाद में आपको देखना पड़ेगा कि जो एच टू के साथ में रिएक्शन करी ये बनाएगा एम एच और ये बनाएगा एम एच टू, क्योंकि यहाँ से एच टू या डबल बनती है ना आपको, एम एच टू बनाएगा। तो यहाँ से सी समझना कि जो एम एच बन रहा है फर्स्ट में, में तो भाई ये लिथियम से सीजियम का सारा बना लेगा मेटल, ठीक है, और ये जो बनेंगे ना ये बनेंगे आयोनिक, आयोनिक बनेंगे, ठीक है। और यहाँ से एम एच टू जो बन रहा है भाई, एम एच टू बनता है केवल सी ए से बी ए तक, सी ए से बी ए तक बनता है भाई आयोनिक, ठीक है। ऊपर के होता है ना B A, B M G, B E M G, C A, C A तो आया ना, बी ई एम जी छूट गया, तो भाई यहाँ से जो बी ई एम जी है ना वो बनाता है बी ई एच टू, ठीक है, एम जी एच टू बनाता तो है, लेकिन ये कौन सा बनाता है, ये बनाता है कोवलेंट। देखो यहाँ से सारा तो आयनिक बनाएगा, यहाँ से इंपॉर्टेंट चीज की चीज़ क्या है, क्वेश्चन क्या पूछेगा, पूछेगा B H two M G क्या भाई आयनिक बना रहा है सारा कोवलेंट। आप बोलेंगे कि भाई जो अगर मान लिया फर्स्ट में एलिमेंट के साथ में कर रहे हैं रिएक्शन तो एल आई से सी एस तक फर्स्ट वाला सारा आयनिक बनाएगा, सिंपल है एच टू के साथ में। लेकिन सेकंड एम एच टू के साथ रिएक्शन कर रहे हैं तो बी एम जी दोनों क्या करेंगे, कोवलेंट बनाएंगे, बाकी तीनों नीचे के क्या बना लेंगे, ये बना लेंगे आयनिक। तो इसमें कोई बड़ा इश्यू नहीं है, बस ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। देन अगली बात करेंगे एक्शन ऑफ ओ टू। पहले एयर की बात करी थी, अब हम बात कर रहे हैं एक्शन ऑफ ओ टू, ठीक है। अब ये कैसे बनेगी एक्शन ऑफ ओ टू के साथ में कि अगर मान लो मेरे यहाँ से मेटल है, ये मेटल ने रिएक्शन करी ओ टू के साथ में, ईट के साथ में, ओके, ओ टू के साथ में करी तो ये क्या बनाएगा, ऑक्साइड बना देगा। फिर ऑक्साइड अगर वापस फिर से ओ टू के साथ में रिएक्शन करेगा, ठीक है, किसकी प्रेजेंस में, हीट की प्रेजेंस में, ठीक है, तो ये बनाता है भाई पेरोक्साइड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला, ठीक है, पेरोक्साइड। इसने वापस ओ टू के साथ में रिएक्शन करी तो इसने बना लिया सुपर ऑक्साइड, ये वाला सीन होता है भाई। अब देखो समझने की बात इतनी सी है कि ऑक्साइड, पेरोक्साइड, सुपर ऑक्साइड क्या होता है। तो भाई ऑक्साइड जो होता है ना वो होता है ओ माइनस टू, पेरोक्साइड क्या होता है O two minus two, super oxide क्या होता है ओ टू माइनस, ठीक है, ओ माइनस टू, ठीक है, ये वाली चीज़ें होती है, यह ध्यान में रखनी है भाई, ये वाली चीज़ें, ये यूनिट होती है सारी चीज़ों की। फिर फिर उसके बाद में वापस वही बात करेंगे फर्स्ट डे सेकेंड डे, इनमें से कौन सा क्या बनाएगा, ये चीज़ें ध्यान में रखनी है आपको, सिंपल बात है, ठीक है जी। जैसे मैं लेता हूँ यहाँ पे L I N A K R B C H, इधर से मैं क्या लूँगा B E M G C A S R B A, ठीक है, तो भाई एल आई जो होता है ना वो बनाता है ऑक्साइड, ठीक है, इसमें इसमें ऑक्साइड, पेरोक्साइड, सुपर ऑक्साइड देखना है आपको कि कौन सा एलिमेंट होगा जो पेरोक्साइड बनाएगा, कौन सा सुपर बनाएगा, ऑक्साइड बनाएगा। तो ध्यान रखना एल आई ऑक्साइड बनाता है, सिंपल है। जो एन ए वो बनाता है पेरोक्साइड, ठीक है, और जो तीनों है ना भाई ये बनाते हैं सुपर ऑक्साइड, सुपर ऑक्साइड। और इसकी बात करूंगा तो ऊपर के दोनों बनाएंगे ऑक्साइड, ठीक है, और नीचे के तीनों बनाएंगे पेरोक्साइड। क्या भैया आप बताओ कि इसमें से तीनों में से क्या इसमें सेकंड ए में कोई भी सुपर ऑक्साइड नहीं बनाएगा? मैं बोलूंगा बिल्कुल भी सुपर ऑक्साइड नहीं बनाएगा, सुपर ऑक्साइड केवल ओनली तीन ही बनाते, के आर बी ये वाला, ये तीनों ही बनाते हैं भाई, बाकी और कुछ नहीं बनाएगा। तो आपको ध्यान में रखना है, आप ऐसा ध्यान रखिए कि एल आई और बी एम जी बनाते हैं ऑक्साइड, और, और यहाँ पे जो आपको एन ए मिल रहा है, एन ए, एन ए लिखो इसको, एन ए और ये तीन मिलके ये क्या बनाएंगे, पेरोक्साइड, तीन बनाएंगे सुपर ऑक्साइड। केवल फर्स्ट है के के आर बी सी एस ये बनाएंगे सुपर, बाकी नहीं बनाएंगे। सुपर की यूनिट ये वाली होती है। इस तरह से इसको लिखने का क्रम होता है। आगे और भी बता दूंगा मैं आपको कैसे कैसे चीज़ें बनती है, तो आप लोग और अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे चीज़ों को लेके कि भाई क्या है चीज़ें नहीं है, ठीक है। यहाँ से लाइन लिखो एक, peroxide and superoxide, peroxide and superoxide form by S block due to large size, ठीक है, लार्ज साइज के कारण ये वाली चीज़ें बनाते हैं। अभी आपसे लिखना ऑक्साइड किसका फॉर्मूला कैसे लिखते हैं अपन, पेरोक्साइड और सुपर ऑक्साइड ऐसे लिख लेना। इसको लिखते हैं भाई, इसकी यूनिट क्या बताई थी मैंने, यूनिट बताई थी O two O minus two है ना, ओ टू माइनस टू यहाँ लिखाई थी मैंने, ओ टू माइनस ये वाली लिखाई थी मैंने। क्या इस तरह से आप कर लेंगे क्या ये वाली चीज़ें? ठीक है, कर लोगे ना भाई, कोई दिक्कत है क्या? नहीं कर, कर लोगे आप, बहुत आसान है। तो ये तो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको करनी चाहिए, ठीक है। इस तरह से करेंगे। अगर मान लियो बनाता है, बनाने के बाद कैसा दिखता है, K O two, K two O two, ठीक है, या फिर के टू ओ बोलेगा भैया के टू ओ टू तो बनाएगा नहीं ना सुपर ऑक्साइड या पेरोक्साइड। तो भाई यहाँ पे देखो मैंने क्या लिखा है, के सुपर ऑक्साइड बना दिया, एन ए हो गया, पेरोक्साइड बनाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ से ऐसे भी कर सकता हूँ, मैं लिखाने के तरीके बताया आपको। इसका देखो एन ए टू ओ टू हो गया, सिंपल बात है, ऐसे कर लेंगे। ऐसे इसका आप सुपर ऑक्साइड का बना लेंगे। सुपर ऑक्साइड कौन सा बनाता है, इधर का बी एम जी बनाता है कि नहीं, सी एस आर बनाता बनाता, सिंपल बात है, इसमें कोई इश्यू नहीं है ना। तो आपको ये वाली चीज़ें ध्यान में रखनी है, चाहे कुछ भी हो आपको ऐसा करते जाना है, ठीक है। एग्जाम्पल करो, के ओ टू हो गया, इसका आपको लिखना है ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है। तो क्या आप क्या करेंगे, एक्स का लिखेंगे, एक्स हो गया, इसका ऐसे तो लिखते हैं ना आप, क्या लिखते हैं, एक्स माइनस फोर बराबर जीरो, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। ये वाला तो ये वाला रॉन्ग है बिल्कुल, इसका क्या हो जाएगा भैया, के ओ टू क्या है, पेरोक्साइड सुपर ऑक्साइड है, सुपर ऑक्साइड की क्या यूनिट होती है, ये वाली ओ माइनस टू, तो इसके यहाँ से बन के आएगा प्लस वन, ओ एस क्या होगा इसका प्लस वन होगा, ये राइट है, ठीक है। यहाँ से देख लेना बना के आपका इजीली हो जाएगा काम, ठीक है जी भाई, कोई दिक्कत नहीं। अगला ले लो, के टू ओ क्या होता है, सुपर ऑक्साइड या oxide, oxide, K two O two peroxide, super oxide क्या होता है, के ओ टू। आपको यहाँ से ऑक्साइड देखना है, सुपर ऑक्साइड देखना है, सॉरी पेरोक्साइड देखना है, सुपर ऑक्साइड देखना है। तो यहाँ पे इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है, इसकी होती है भाई प्लस वन, इसकी प्लस वन, इसकी प्लस वन, तीनों की प्लस वन होती है, ये ध्यान रख लेना अच्छे से, ठीक है। अब यहाँ पे देखना ऑक्सीजन स्टेट, यहाँ किसकी लिखाई थी मैंने, के की, यहाँ ऑक्सीजन स्टेट किसकी, ओ की, पहले यहाँ के की थी, यहाँ ओ की थी। अब बताओ क्या हो जाएगा, इसकी ओ की minus two, minus one, minus one by two, ये वाली होती है भाई। यूनिट आपको पता है ओ माइनस टू, ठीक है, O two minus two, O two minus, ये वाली होती है। आप लोग कर लेंगे, इसमें बड़ा इश्यू नहीं है ना, बहुत सिंपल है यार, मेरे ख्याल से तो कोई इश्यू नहीं आना चाहिए आपको, ठीक है। एक और चीज़ लिख लो कि ये वाला जो है और ये वाला जो है, ये वाला जो है, ये रिएक्शन करता है, ये बनाता है ओनली बेस, ठीक है, ये बनाएगा केवल बेस और एच टू ओ, और ये बनाता है base H two O two, ठीक है, sorry H two O two बनाएगा, साथ में बनाएगा ओ टू, इतनी चीज़ें बनाता है। तो ये भी चीज़ें ध्यान में रखनी है, ठीक है, हर चीज़ ध्यान में रखनी है ना, जो भी चीज़ आती है। लिखो एक्शन ऑफ एक्स टू, ठीक है, एक्स टू के साथ में रिएक्शन करनी होती है। अब बात किसकी चल रही थी भाई, देखो एक्स टू की, ठीक है, तो अपन फर्स्ट लिखेंगे, फर्स्ट एक एलिमेंट है, अब मेरे पास में फर्स्ट एक एलिमेंट है और रिएक्शन करेंगे एम इंटू एक्स, ठीक है भाई, इसके साथ मैंने इसका रिएक्शन कराया, प्लस कर दो, यहाँ से प्लस कर दो सिंपल। अब देखो भाई फर्स्ट के जो एलिमेंट है वो रिएक्शन करेंगे एम प्लस एक्स, रिएक्शन करके क्या बना लेंगे, एम एक्स बना लेंगे, ठीक है, मेटल हो गया, एक्स हो गया, सिंपल बात है। तो जो ये बनेगा ये बनेगा आयोनिक, ठीक है, एम हो गया मेटल और एक्स, है ना, इसकी रिएक्शन करेंगे तो आयोनिक बनेगा। लेकिन इसमें एक्सेप्शन वाली बात क्या है, एक्सेप्शन वाली बात है कि इसमें से भैया एम तो कौन सा ले लूँ मैं, एल आई ले लूँ, लिथियम हो गया, एक्स का एक्स हो गया, कौन सा भी एक्स हो गया, तो एल आई एक्स जो बनेगा लिथियम के साथ में, ये, ये क्या बनता है, कोवलेंट बनता है। बाकी सारा आयोनिक बनेगा, लेकिन ये क्या है, लिथियम के साथ में क्या बनेगा, कोवलेंट बनेगा। अब देखना समझने की क्या बात है, अब इसमें से देखो कौन कौन सा बन सकता है, एल आई के साथ में ले लूँ एफ, एल आई के साथ में ले लूँ सी एल, तो आप ध्यान रखना जो एफ है ना ये बनता है बाय आयोनिक, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, कोवलेंट का कोवलेंट, कोवलेंट का अंदर देखो सारा आयनिक बन रहा है, उसमें से एल आई एक्स लिथियम के साथ में जो कुछ हेलोजन कंपाउंड आएंगे, मेटल आएंगे, वो क्या बनाएंगे, कोवलेंट बना लेंगे, ठीक है। लेकिन उसमें से भी ये आ जाएगा तो आयनिक बना लेगा, बाकी सारा कोवलेंट बना लेगा, इसमें कोई बड़ा इश्यू नहीं है, ठीक है, ये चीज़ें समझ लेना। सेकंड की बात करूंगा एम प्लस एक्स टू, ठीक है, एक्स टू, क्या बनाएंगे, एम एक्स टू बनाएंगे, और क्या बनता है, आयोनिक बनता है, ठीक है। दोनों आयोनिक बन रहे हैं, लेकिन यहाँ पे क्या हो जाएगा, लिथियम के साथ में क्या कोवेलेंट बनता है, लेकिन इसमें केवल एक ऐसा है एल आई एफ, ये बनता है आयोनिक, कोवेलेंट में भी आयनिक बन जाएगा। अब देख रहे हैं यहाँ भी गेम क्या होगा, सारा आयनिक बन रहा है, कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें देखो इश्यू क्या आएगा, इसमें अगर मैं बात करूँ कि उसकी बी एक्स टू की, एम जी एक्स टू की, तो भाई ये क्या बनते हैं, कोवेलेंट बनते हैं। लेकिन इसमें से B two C M G F two, ये क्या बनते हैं भाई, ये आयोनिक बनते हैं। इश्यू वही है, ऐसे कुछ एलिमेंट होंगे जो कोवेलेंट बनेंगे, लेकिन कोवेलेंट में से आयनिक बनेंगे कुछ स्पेसिफिक। यहाँ भी वही थी, एल आई एक्स सारे कोवेलेंट बनेंगे, लेकिन इसमें एल आई एफ क्या बनेगा, आयनिक बनेगा। तो ये बड़ा इश्यू था जो आपको सोल्व मैंने करवा दिया है, ठीक है भाई। देन इसके बाद में अपन बात करने जा रहे हैं किसकी, थर्मल स्टेबिलिटी की, ठीक है। अब थर्मल स्टेबिलिटी की बात करूँगा तो यहाँ से आपको बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, छोटी चीज़ है। क्या है, फर्स्ट नंबर के कौन कौन से होते हैं, पॉलीएटॉमिक, पॉलीएटॉमिक एनायन होंगे। अब पॉलीएटॉमिक एनायन कौन कौन से होते हैं, जैसे मान लो सी थ्री माइनस टू हो गया, S O four minus two हो गया, ओ एच माइनस हो गया, ओ टू माइनस टू हो गया, ओ टू माइनस हो गया, ठीक है। तो इनका क्या होता है ना भाई, इनका हमेशा ध्यान रखना, ये जो पॉलीएटॉमिक होता है टी एस किस पे, टी एस थर्मल स्टेबिलिटी किस पे डिपेंड करती है, साइज पे, साइज अपॉन चार्ज लिख लो या तो फिर आप, ठीक है, साइज अपॉन चार्ज पे डिपेंड करती है, साइज बढ़ने पे बढ़ता है, ठीक है। ऐसे एग्जाम्पल मैं आपको लिखा दूंगा, ठीक है। और भी होते हैं इन पे कुछ अलग होते हैं, लेकिन आपको यहाँ यही ध्यान रखना है। जैसे लिखो B C O three, M G C O three, C O C O three, S R C O three, तो बताना साइज बढ़ रही है नीचे, तो ये वाला ऐसे चलेगा मीटर। ऐसे बहुत सारी चीज़ें ले सकता हूँ मैं, आप कर लेंगे आराम से, ठीक है, कोई इश्यू नहीं आएगा, बहुत आराम से करते जाएंगे। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल मैं करा सकता हूँ यहाँ पे। साइज बढ़ने पे, ठीक है, साइज बढ़ रही है, टी एस भी आपका बढ़ रहा है, यहाँ से कर लेंगे। कभी चार्ज बढ़ रहा है, ठीक है, चार्ज बढ़ रहा है तो आप उसको घटा देना, मैंने लिखवा दिया चार्ज अपॉन चार्ज, ठीक है, इसमें आपका काम हो जाएगा, बहुत बड़ा इश्यू नहीं है, बहुत आसान है, ठीक है जी। तो मोन-, मोनोएटॉमिक लिख लो, मोनोएटॉमिक भाई पोलो था, मोनोएटॉमिक में क्या होता है, टी एस जो है ना डिपेंड करता है वन अपॉन साइज पे, मतलब छोटी साइज का। देखो पॉलीएटॉमिक आ जाएगा साइज के साथ में बढ़ेगा, लेकिन अगर मोनोएटॉमिक आ जाएगा साइज का घटेगा। जैसे एच एफ हो गया, एस सी एल हो गया, एच बी आर आ गया, एच आई आ गया, तो छोटी साइज किसकी, इधर इधर इधर, ऐसे कर लेंगे आप लोग कितने भी क्वेश्चन आराम से आपका काम हो जाएगा। एन एस थ्री ले लो, पी एस थ्री ले लो, एस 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 थ्री ले लो, एस बी एस थ्री ले लो, इस तरह से कर लो यार। एल आई टू ओ ले लो, एन ए टू ओ ले लो, के टू ओ ले लो, बस इस तरह से करो, कोई इश्यू नहीं आएगा, बहुत आसानी से बहुत सिंपल तरीके से आप कर लेंगे काम, ठीक है जी। कोई इश्यू है क्या?
अब अगला कंसेप्ट पढ़ेंगे क्या, सोल्यूबिलिटी, ठीक है। सोल्यूबिलिटी में ये लपड़ा है, सोल्यूबिलिटी में क्या चलता है, दिक्कत है ना, जो सोल्यूबिलिटी होगी ना, ये क्या डिपेंड करती है वन अपॉन साइज पे, छोटी साइज ज़्यादा सोल्यूबल हो जाएगी, ऐसे लिख लो आप, ठीक है। जैसे बी सी ओ थ्री हो गया, M G C O three हो गया, छोटी साइज इसकी कर लेंगे, बी एस ओ फोर हो गया, M G S O four हो गया, ऐसे कर लेंगे। सिंपल बात है, छोटी साइज के साथ में काम चल रहा है तो काम आराम से कर लेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं आएगा आपको, ठीक है। इस तरह से करेंगे। अब इसमें देखना ये वाली चीज़ें सोल्यूबल होती है, ये वाली अंदर की चीज़ें है ना नीचे की, ये इनसॉल्यूबल होती है, ठीक है जी। ये सोल्यूबल है, इनसॉल्यूबल है, लेकिन सोल्यूबिलिटी देख रहे हैं तो अपना आ जाएगा, बाकी का कुछ भी करो, लेकिन फिर भी देख ले, पूछ ले आप कौन सोल्यूबल होगा, तो दोनों सोल्यूबल होंगे आगे के, बाकी के पीछे जो भी आएंगे इनके इनसॉल्यूबल होंगे। तो ये चीज़ें भी आप लिख लेना अपनी लैंग्वेज में, ठीक है जी। मेरा इतना ही था, इतना मैंने करवा दिया है, ठीक है, ठीक है जी। तो इस तरह से आपको करना है, तो आपका S-Block यहीं खत्म होता है, ठीक है। अगली क्लास में अपन करेंगे डी एफ ब्लॉक, ठीक है। शांति से इसको करना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.